बच्चों नमस्कार, अब फिर से आप सबका स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल Learn and Share के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। आज हम चर्चा कर रहे हैं कक्षा 12 के अध्याय संख्या 12 के बारे में। चैप्टर का नाम है हमारा परमाणु, इंग्लिश में इसको बोलते हैं एटम। और आज हम देखने वाले हैं इसका Oneshot। बहुत ही आसान चैप्टर है। जिन भी बच्चों ने पहले वाला चैप्टर पढ़ा है, नहीं पढ़ा है, इनको बेसिक पता है, नहीं पता है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, क्योंकि आज का जो हमारा चैप्टर ना बच्चों बहुत आसान है। इसमें बहुत सारी चीजें आप ग्यारहवीं क्लास की केमिस्ट्री में पढ़कर आए हो, नाइन्थ क्लास की केमिस्ट्री में पढ़कर आए हो, और ना ऐसा कोई बहुत हार्ड एंड फास्ट चीजें नहीं है इसमें। बहुत सिंपल सिंपल बेसिक बेसिक सी चीजें, कुछ चीजें क्रैम करने के, याद करने के, सीधी सीधी, ठीक है ना। और अगर न्यूमेरिकल भी आते तो वो ज्यादा फॉर्मूला बेस्ड आएंगे, गोल गोल घुमा करके कोई आपसे न्यूमेरिकल नहीं पूछेगा। तो बिना समझ, बिना टाइम वेस्ट किए आप लोगों का चैप्टर स्टार्ट करेंगे। चैप्टर मैं आपको बता देता हूँ पहले से ही, कम से कम ढाई से तीन घंटा खींचेगा मिनिमम, आप ये मान के चलो तीन घंटा तो खींचना ही खींचना है, ठीक है। तो किसी बच्चे ने अभी अगर कोई वॉशरूम नहीं गया है, पानी वानी की बोतल नहीं लाया हो, खाना वाना नहीं खाया हो, तो फटाफट से, I hope सबने वैसे कर लिया होगा, सबको मैंने पता रखा पहले ही, तो सब कर लें फटाफट से, पानी की वाटर वाटर लेकर आ जाए, वॉशरूम वॉशरूम जाकर आ जाए, ताकि आप लोग प्रिपेयर हो जाए क्लास तीन घंटे लेने के लिए। मुझे बच्चे बहुत कम दिख रहे हैं, पता नहीं आजकल क्या ही हो गया है मेरे बच्चों को कि क्लास में आता ही नहीं है। तो देखिए हमारे पास यहाँ पर आकृति नम, है, हमारे पास नमन है, वृंदा है हमारे पास, छोटू है, अमरदीप है हमारे पास, मिंटू है, कोमल है, प्रभु है, विषम दुबे हमारे पास, आशीष कुमार है पास हमारे पास, सुनील प्रजापति हमारे पास, आ, सोनू पटेल है, राहुल राजपूत है हमारे पास, पांडे अनन्या है, मयंक त्रिपाठी, अभिषेक त्रिपाठी, अदित अदिति है हमारे पास, जीवनदीप है हमारे पास, देव है। सबको good evening, good evening, good evening, good evening, good evening, good evening. फटाफट से वीडियो को शेयर कर दो ताकि आपके सारे दोस्त मित्र यहाँ पे आ सकें, ठीक है। चलो फटाफट से पहले हम चैप्टर के चैप्टर फ्लो के बारे में बात करते हैं। कौन कौन से टॉपिक इसमें अपने को डिस्कस करने हैं, वो सारे टॉपिक मैं आपसे सामने के यहाँ पे लिख रहा हूँ। चैप्टर फ्लो बेसिक इंट्रोडक्शन यही है, जैसे आप सबको पता है। इसके अंदर अपन परमाणु के बारे में बात कर रहे हैं, तो परमाणु एक्चुअली उसका मॉडल कैसे आया, हमें परमाणु कैसा होता है वास्तव में, कैसा नहीं होता, उसके बारे में अलग अलग मॉडल्स के बारे में अपने को इसके अंदर पढ़ना है। स्टार्टिंग सबको पता है जे जे थॉम्सन के साथ होती है, लेकिन जे जे थॉम्सन के मॉडल के बारे में मैं आपको सिर्फ बोल के बताऊंगा, लिख के कुछ नहीं बताऊंगा, क्योंकि जे जे थॉम्सन का मॉडल आज तक अभी एग्जाम में नहीं पूछा गया, क्योंकि नबी क्लास का टॉपिक है। तो इंट्रोडक्शन नहीं लिख रहा मैं, मैं डायरेक्ट टॉपिक लिख रहा हूँ। पहला जो टॉपिक होगा बच्चों आपका जे जे थॉम्सन का मॉडल, जिसको अपन प्लम पुडिंग का मॉडल भी बोलते हैं। जे जे थॉम्सन का मॉडल जो है, इस पर प्रश्न कभी एग्जाम में पूछे नहीं गए हैं, पर फिर भी एक बेसिक आइडिया आपको आना चाहिए। दूसरा हमारे पास रदरफोर्ड का मॉडल है। रदरफोर्ड के मॉडल पे भी कोई प्रश्न नहीं आया कभी, शायद कभी आधे एक नंबर में आया हो तो ठीक है, अदरवाइज रदरफोर्ड के मॉडल पे भी प्रश्न नहीं पूछे गए, क्योंकि ये जैसा मैंने आपको बोला नवीं क्लास का टॉपिक है। तो रदरफोर्ड और आपके जे जे थॉम्सन के ऊपर मॉडल के ऊपर क्वेश्चन नवीं क्लास तक पूछे जाते हैं।
थर्ड इंपॉर्टेंट मॉडल, इसके ऊपर काफी सारे प्रश्न आप सबको पता है पूछे गए हैं, वह है बोर का मॉडल। बोर के मॉडल का एक्चुअली बहुत लंबा कच्चा चिट्ठा है। सबसे पहले तो इसके अंदर अपन अभिग्रहित पढ़ेंगे, ठीक है ना। बोर ने अपने कुछ पोस्टुलेट या अभिग्रहित दिए थे। बच्चों अभिग्रहित वो चीजें होती है जो कि सेल्फ प्रूव्ड होती है, जिसको प्रूफ करने की जरूरत नहीं होती है, ठीक है ना। अभिग्रहित के बाद अपन यहाँ से बच्चों निकाल के आएंगे हमारे इलेक्ट्रॉन का वेग क्या होता है, मतलब इलेक्ट्रॉन के वेग का फॉर्मूला क्या होता है, दो पॉइंट दो गुणा दस की घात छः, है ना। इसके अलावा इलेक्ट्रॉन की त्रिज्या अपन पढ़ेंगे जीरो पॉइंट पांच तीन एंगस्ट्रॉम। इसके बाद इलेक्ट्रॉन का आवर्तकाल और आवृत्ति पढ़ेंगे, आवर्तकाल एवं आवृत्ति, ठीक है बच्चों। इसके बाद अपन पढ़ेंगे एक इलेक्ट्रॉन जो कि एनवी कक्षा में उसकी ऊर्जा कितनी होगी। तो यहां से अपन एक और चीज पढ़ेंगे, इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा, ठीक है बच्चों। इसके बाद अच्छा, इसके अंदर रदरफोर्ड के मॉडल में आपको बताता हूँ, इसमें भी काफी सारी चीजें पढ़नी है। सबसे पहले तो रदरफोर्ड का मॉडल था कि एक्चुअली इन्होंने अल्फा किरणों को आप सबको पता है सोने की एक पन्नी के ऊपर गिराया था। तो ऑब्वियसली उनका प्रयोग देखेंगे कि क्या प्रयोग था। प्रयोग के बाद देखेंगे कि उन्होंने क्या प्रेक्षण लिए जो कि आपके जे जे थॉम्सन के मॉडल से मैच नहीं कर रहे थे। उन प्रेक्षणों के बेसिस पर कुछ ऑब्जर्वेशन निकाले गए, यानी कुछ आप बोल सकते हो निष्कर्ष निकाले गए, वो अपन पढ़ेंगे। यहाँ पर बच्चों दो टॉपिक आते हैं हमारे पास, संगठ प्रांचल, और एक टॉपिक हमारे पास आता है आपके नाभिक की त्रिज्या। ये दो टॉपिक हम स्किप कर रहे हैं क्योंकि एग्जाम में कभी नहीं पूछे जाते, इसलिए फिर बोल रहा हूं, संगठ प्रांचल जो है आपका, संगठ प्रांचल, प्राचल सॉरी, वह एक है हमारे पास आ, क्या बोलते हैं, नाभिक की त्रिज्या, सॉरी परमाणु की त्रिज्या। ये दो टॉपिक जो है हम स्किप करेंगे, हम नहीं डालेंगे इसके अंदर क्योंकि फालतू लंबा नहीं खींचना चाहता उसको मैं वीडियो को, तो ये टॉपिक हम नहीं करेंगे, पहले ही बता रहा हूँ। हाँ, इसके बाद हम पढ़ेंगे हाइड्रोजन परमाणु जिसके अंदर एक ही इलेक्ट्रॉन होता है, उसकी ऊर्जा पढ़ेंगे, और ये वापस बोर वाले मॉडल में भी आएगी। और लास्ट में इसकी कमियां पढ़ेंगे कि भाई क्या कमियां थी जिसकी वजह से इनका मॉडल फेल हो गया। ये सारे आपके पार्ट होंगे रदरफोर्ड के मॉडल के। हाँ, तो बोर के मॉडल में अपने अभिग्रहित इलेक्ट्रॉन का वेग, त्रिज्या, आवर्तकाल, आवृत्ति और इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा, ये सारे मेजर टॉपिक हैं जो आपको पता होने चाहिए, ठीक है। इसके बाद बच्चों ये टॉपिक अगर हमारा हो जाएगा तो फोर्थ नंबर पर अपन जो टॉपिक पढ़ने वाले बच्चों, फोर्थ नंबर पर जो बच्चों हम टॉपिक पढ़ेंगे वो है ऊर्जा का अवशोषण और उत्सर्जन, इसके ऊपर स्पेक्ट्रम। तो उत्सर्जन और अवशोषण स्पेक्ट्रम हमारा फोर्थ टॉपिक होगा, उत्सर्जन एवं अवशोषण स्पेक्ट्रम, ठीक।
इसके बाद आ जाएंगे अपन बच्चों हाइड्रोजन का रेखीय स्पेक्ट्रम, जिसमें लाइमन, बामर, पाशन, ब्रैकेट और फुट ये सीरीज पढ़ेंगे। तो हाइड्रोजन का रेखीय स्पेक्ट्रम या रेखिक स्पेक्ट्रम, ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एक बार जैसे हम इससे छूटे फिर चैप्टर का काफी मेजर पार्ट खत्म हो जाएगा। फिर हमारे पास बस बचेगी बोर के मॉडल की कमियां क्या थी, और लास्ट हमारे पास ये टॉपिक आएगा कि हम जो बोर का द्वितीय द्वितीय अभिग्रहित है कि इलेक्ट्रॉन सिर्फ उन्हीं कक्षाओं में चक्कर लगा सकता है जिसका जो कोणीय संवेग होता है वो एच अपॉन टू पाई का पूर्ण गुणज होता है, वो अपन प्रूफ करेंगे जो अपन ने डी ब्रॉगली की हाइपोथेसिस यानी डी ब्रॉगली की संकल्पना पढ़ी थी उसका यूज करके। तो बोर के द्वितीय अभिग्रहित की अभिग्रहित का, का, सत, का डी ब्रॉगली की डी ब्रॉगली की तरंग दैर्ध्य से सत्यापन। वो जो अपन ने रूल पढ़ा था ना लास्ट क्लास के अंदर, मतलब पिछले चैप्टर में, कि अगर कोई भी वस्तु गति करे तो उससे संबंधित जो भी तरंग दैर्ध्य होगी वो एच अपॉन पी के इक्वल होगी, ठीक है ना, उससे अपन सत्यापन करेंगे इसका। तो ये सारे टॉपिक है। अगर इसमें से कोई भी टॉपिक आपको लग रहा है आपके आपके सिलेबस में नहीं है तो आप जो बाकी लेक्चर्स है हमारे उस पर जाके आप देख सकते हो, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा आप सबको पता है कल हमारे एक चैप्टर, मतलब कल हमारा क्लास होगा, आप सबको पता है ट्वेल्थ क्लास का कल है हमारी क्लास। कल हमारी ट्वेल्थ की लास्ट क्लास होगी, उसके बाद हमारा सिलेबस ओवर हो जाएगा। अगर थोड़ा बहुत मान लीजिए कोई टॉपिक बच जाता है, इनकेस अगर बच जाता है, जो मुझे लग रहा है कि थोड़ा बहुत बचेगा, तो संडे को आधे पौन घंटे की क्लास लेकर के उस पर्टिकुलर टॉपिक को अपन खत्म करेंगे। तो इस वीक में आपका ट्वेल्थ का सिलेबस भी मेरी तरफ से निपट जाएगा, ठीक है। फिर one shot one shot one shot लाने, बस। चलिए ओके, तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं बच्चों जे जे थॉम्सन के मॉडल के साथ। जैसा मैंने आपको बोला जे जे थॉम्सन के मॉडल पर कोई भी प्रश्न नहीं पूछा गया है, लेकिन जे जे थॉम्सन पहले साइंटिस्ट थे जिनका इनसे पहले भी कई साइंटिस्टों ने मॉडल दिए थे, ऐसी बात नहीं है, लेकिन हम मेजर मेजर मॉडल पढ़ते हैं कि भाई जो बड़ी बड़ी बातें बोलते हैं ना, जिनमें कुछ बड़ा होता है, ठीक है ना, या जिसको माना जा सकता है। तो जे जे थॉम्सन के मॉडल के बारे में सिर्फ इतनी सी बात है कि इन्होंने हमारे परमाणु को एक बहुत बड़ा धनावेशित गोला माना था और उन्होंने उन्होंने ऐसा माना था कि इलेक्ट्रॉन जो है उसके अंदर धसे हुए, जैसे कि आप एक तरबूज देख सकते हो, या फिर मतलब जिसको हम इंग्लिश में वाटरमेलन बोलते हैं, उसमें जो रेड रेड कलर का पार्ट है वो धनावेशित पार्ट हो गया, और जो सीड्स है ना, जो बीज है काले काले कलर के, वो इलेक्ट्रॉन हो गए। या फिर आप इसको प्लम पुडिंग से भी कनेक्ट कर सकते हो, जैसे भी आपका क्रिसमस आ रहा है तो क्रिसमस पे प्लम पुडिंग काफी बनता है। या आप देख लीजिए क्रिसमस के अंदर स्पेशली जो क्रिश्चियन लोग होते हैं वो एक तरीके के स्पेशल केक बनाते हैं, ठीक है, जिसमें वाइन डालना चाहो तो डाल सकते हैं, और उसके अंदर बहुत सारी किशमिश और ड्राई फ्रूट्स वगैरह काफी ज्यादा होते हैं। यहाँ पर नॉर्मली घर पे भी बनाते हैं ना, केक या लड्डू बनाते हैं, लड्डू समझ लो, उसमें बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स हैं, ठीक है, किशमिश है वगैरह वगैरह, तो वो आप इलेक्ट्रॉन मान सकते हो, और जो बाकी बचा हुआ पार्ट है, ब्रेड वाला जो पार्ट है, उसको आप जो है धनावेशित गोला मान सकते हो। तो इनके अकॉर्डिंग हमारा जो परमाणु था वो एक धनावेशित गोला है जिसमें इलेक्ट्रॉन जो है वो धसे हुए हैं। कुछ इस तरीके से था इनका मॉडल, ये कुछ इस तरीके का मॉडल था इनका, ठीक है ना। तो ये इनका हो गया धनावेशित पार्ट, धनावेशित गोला, और ये है हमारे पास ये इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन हो गए जो कि हमारे धनावेशित गोले के अंदर धसे हुए हैं। अब इनका मॉडल फेल हो गया, क्यों? क्योंकि इनके मॉडल की कुछ कमियां थी या इनके मॉडल के अंदर कुछ चीजें एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे थे। पहला तो अभी रदरफोर्ड का अपन मॉडल पढ़ेंगे, तो रदरफोर्ड का जो एक्सपेरिमेंट हुआ उनके प्रेक्षणों को समझा नहीं पाया। तो सबसे बड़ी बात इनकी थी कि ये मॉडल जो है रदरफोर्ड के प्रेक्षणों को समझा ही नहीं पाया। रदरफोर्ड के प्रयोग के प्रेक्षणों को समझा नहीं पाया, प्रेक्षणों को समझा, जो अभी अपन करेंगे उसके प्रेक्षणों को, यानी जो अपन ने ऑब्जर्वेशन ली उसको समझा ही नहीं पाया। तो पहली चीज तो ये थी, समझाने में असमर्थ था, ठीक। दूसरी चीज, उस टाइम तक हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम बहुत बड़ी चीज हो चुकी थी। हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम एक्चुअली क्या, सूर्य से आने वाले प्रकाश से हमने स्पेक्ट्रम निकाला हुआ था, और स्पेक्ट्रम कैसे निकलता है कैसे नहीं निकलता अपन बाद में डिस्कस करेंगे, वो हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम होता है। तो उस हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम को लेकर के काफी ज्यादा कंट्रोवर्सी थी कि भाई आप अगर परमाणु को समझा रहे हो तो इस हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम को क्यों नहीं एक्सप्लेन कर पा रहे हो इस परमाणु का यूज करके। तो ये भी हाइड्रोजन परमाणु, हाइड्रोजन के रेखिक स्पेक्ट्रम को एक्सप्लेन नहीं कर पाए, रेखिक स्पेक्ट्रम को ही समझा नहीं पाए, कोई समझाने में असमर्थ है, ठीक है ना। ये दो मेजर रीजन थे जिनकी वजह से इनका मॉडल फेल हो गया। अब नींव का पत्थर जो साबित होता है आपकी इस पूरी की पूरी जर्नी के अंदर, वो होता है बच्चों रदरफोर्ड का मॉडल। रदरफोर्ड का मॉडल वास्तव में कभी रदरफोर्ड ने करा, ये एक्सपेरिमेंट कभी रदरफोर्ड ने नहीं किया था, है ना। वो बोलते हैं ना, जिसने आइडिया दिया ना उसी की जय जयकार है। जैसे अब किसी कंपनी का सीईओ है तो कंपनी का जो सीईओ उसका आइडिया था ना, उसने किया स्ट्रगल, उसने करी मेहनत, उसने लगाया वो आइडिया, उसके बाद ही तो उस कंपनी का नाम पड़ा, ठीक है ना। उसके नीचे वो कितने ही वर्कर काम करते हो, कितनी शिद्दत से काम करते हो, लेकिन नाम उस बंदे का है जिसकी वो कंपनी है या जिसका वो आइडिया था। तो रदरफोर्ड वास्तव में कभी प्रयोग करने वाले थे ही नहीं, रदरफोर्ड ने कभी एक्सपेरिमेंट किया ही नहीं था। रदरफोर्ड तो एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने एक, एक छोटा सा एक तरीके से आप बोल सकते हो कि बेसिकली बस एक आइडिया दिया था, उन्होंने तो बेसिकली क्या करा था, बस एक आइडिया दिया था कि हाँ भाई इस इस तरीके से आप प्रयोग कर सकते हो, लेकिन रियलिटी में कभी इन्होंने प्रयोग नहीं किया था। प्रयोग किया था हमारे गाइगर ने, जिसको अपन गाइचर और मॉडरसन, इन दो साइंटिस्टों ने मिलकर के प्रयोग किया था रदरफोर्ड के कहने पर। एक तो थे गाइचर, जिसको अपन इंग्लिश में गाइगर गीगर बोलते हैं, और एक करा था मार्डरसन ने, मार्डरसन मार्डसन, इन्होंने मिलकर के अल्फा कण, अल्फा कणों को स्वर्ण की पन्नी पर डाला था, स्वर्ण पन्नी पर डाला था। और डालने के बाद, जैसा मैं अभी आपको एक्सपेरिमेंटल सेटअप बताता हूं क्या था, बेसिकली कहानी ये थी कि हमारे पास ये है अल्फा किरण का स्रोत, क्या बोलते हैं, अल्फा किरण, अल्फा किरणों को उत्पन्न कर सकता है, ठीक है। तो यहां से अल्फा किरणें निकल रही है, अल्फा कण या अल्फा किरणें निकल रही है। इस अल्फा किरणों को या अल्फा कणों को उन्होंने एक सोने की पन्नी पर डाला। ये आपकी गोल्ड की एक लीफ है, यानी सोने की पन्नी, स्वर्ण पन्नी है। और इस स्वर्ण पन्नी से, क्योंकि हम अल्फा किरणों को तो देख नहीं सकते ना कि अल्फा किरणें कहाँ जाएंगे कहाँ नहीं जाएंगे, तो इसलिए हमने यहाँ पे चारों तरफ इस तरीके का एक आ, बोल सकते हो प्रोटेक्शन शील्ड लगा दी है, है ना। और इसके ऊपर बेसिकली अंदर की तरफ हमने जिंक सल्फेट की कोटिंग की और पूरा का पूरा जो इक्विपमेंट है ये आपका वैक्यूम चेंबर में रखा हुआ है, ताकि किसी तरीके का कोई डिस्टर्बेंस क्रिएट ना हो। तो ये सब वैक्यूम चेंबर के अंदर ध्यान रखिएगा जितने भी एक्सपेरिमेंट सेटअप हम पढ़ते हैं। तो अंदर की तरफ एक तरीके से जिंक की कोटिंग हो गई, आप समझ रहे हो ना, एक तरीके का एक कवरिंग हो गई। अब जैसे ही <coughs> सॉरी जैसे ही कोई अल्फा कण जो है इससे से पास होकर के या कुछ भी होकर के इससे जाकर के टकराएगा, तो टकराने के बाद बच्चों यहाँ पे एक स्पार्क जनरेट करेगा, मतलब एक छोटा सा स्पार्क उत्पन्न करेगा। जैसे ना अपन दिवाली का पटाखा जलाते हैं तो पटाखा जलाने के बाद स्पार्क उत्पन्न होता है, ठीक है ना। या फिर जैसे अपन लाइटर जलाते हैं तो लाइटर में कैसे एक स्पार्क उत्पन्न होता है, तो वो स्पार्क ही उत्पन्न करता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो स्पार्क उत्पन्न हुआ है ना, ये बड़े काम की चीज है, ठीक है। तो ये हमारा कुछ इस तरीके का सेटअप था। ऑल्दो हम जब एक्सपेरिमेंट ये सॉरी डायग्राम जब इस एनसीईआरटी में देखेंगे तो ऑब्वियसली हमें डायग्राम ऐसा नहीं मिलेगा, ये तो हमारी नौवीं क्लास का डायग्राम है। हमें हमारी एनसीईआरटी में डायग्राम थोड़ा अलग तरीके का मिलेगा। हमारी एनसीईआरटी वालों ने बहुत ही अजीब सा डायग्राम बनाया, भगवान जाने वो कैसे उन्होंने डायग्राम बनाया, राम जाने। ऐसे कुछ अल्फा का स्रोत रख दिया उन्होंने, अल्फा स्रोत ऐसा कुछ है, ये अल्फा स्रोत हो गया। अल्फा स्रोत से बहुत सारी अल्फा किरणें निकल रही है, ठीक है, ये सोने की पन्नी है जिसके ऊपर अल्फा अल्फा कण जा रहे हैं। जाने के बाद हमने नोटिस किया कि बहुत सारे अल्फा कण जो है बिना किसी डेविएशन के, यानी बिना किसी विचलन के सीधे निकल गए। कुछ अल्फा कण छोटे एंगल से विचलित हुए, है ना, कुछ अल्फा कण बहुत बड़े कोण से विचलित हो गए, है ना, कुछ अल्फा कण बहुत ही ज्यादा कोण से विचलित हो गए, ठीक है। और 8000 में से कोई एक कण जो है वो 180 डिग्री से रिफ्लेक्ट बैक होके आ गया, मतलब 180 डिग्री से परावर्तित होके आ गया, ठीक है ना। अब होना तो ये चाहिए था, क्योंकि अल्फा, अच्छा, अल्फा कण मैं आपको पहले बता देता हूँ कि अल्फा कण होता क्या है। तो अल्फा कण वास्तव में बच्चों धनावेशित हीलियम का नाभिक होता है, धनावेशित हीलियम का नाभिक होता है। धनावेशित हीलियम के नाभिक का मतलब क्या है कि हमने हीलियम में से, हीलियम में आप सबको पता है दो इलेक्ट्रॉन होते हैं और ये ऑलरेडी सैचुरेटेड होता है, मतलब इसके पास दो इलेक्ट्रॉन पूरे हैं। ये नोबल गैसेस की कैटेगरी में आता है, मतलब किसी के साथ बेसिकली रिएक्ट नहीं करता है, नॉन रिएक्टिव गैस एक तरीके की अक्रिय गैस है। तो हमने क्या करा, हीलियम में से एक इलेक्ट्रॉन निकाल दिया, काफी हाई टेम्परेचर के ऊपर ऐसा होता है। जब हीलियम में से एक इलेक्ट्रॉन हम निकाल देते हैं तो हमारा अल्फा कण बनता है, क्योंकि अब जब इलेक्ट्रॉन निकाले तो धनावेशित कण बन गया ना एक तरीके से। तो जब ये धनावेशित कण, अगर हम हम तो सिर्फ इस मॉडल को जानते हैं, जे जे थॉम्सन के मॉडल को, तो जब हम पॉजिटिव कण को इस बॉल के ऊपर डालेंगे तो इस धनावेशित गोले का बहुत सारा, सॉरी, इस परमाणु का बहुत सारा पार्ट तो धनावेशित है according to the J J Thomson model. तो अगर इस परमाणु का बहुत सारा भाग धनावेशित है तो हमारे अल्फा कण जो खुद भी धनावेशित कण थे वो इनसे जाकर के विचलित हो जाने चाहिए थे। होना तो यही चाहिए था। प्रेक्षण तो उन्होंने ये सोचा था कि ये ऑब्जर्वेशन उन्हें मिलनी चाहिए थी, एक्सपेक्टेशन थी उनकी कि बहुत सारे कण बहुत सारे कणों से विचलित हो जाने चाहिए थे, लेकिन उन्होंने ऑब्जर्व किया बहुत सारे अल्फा कण बिना किसी विचलन के सीधे निकल लिए। मतलब उनको इस चीज का मतलब ही नहीं था कि बीच में कुछ है, मतलब कुछ भाई बेसिकली बहुत सारे कण बिना किसी विचलन के निकल गए, मतलब इसका मतलब तो यही है कि हमारे परमाणु का बहुत सारा भाग खाली है, खोखला है, ऐसा प्रिडिक्शन दिया हमारे रदरफोर्ड ने। भाई एक्सपेरिमेंट हुआ यार, ये तो गड़बड़ हो गई, ये तो होना नहीं चाहिए था। जे जे थॉम्सन जो बोल के गए थे उसके हिसाब से तो बहुत सारे जो अल्फा कण जो हम डाल रहे हैं ये तो विचलित हो जाने चाहिए थे सबके सब अपनी जगह से, लेकिन हो ही नहीं है तो सीधे के सीधे निकल गए, मतलब परमाणु का बहुत सारा भाग खोखला है। ठीक है, तो सबसे पहले उनके अपन प्रेक्षण लिख देते हैं। अच्छा, इसके अलावा एक प्रश्न एग्जाम में आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि अल्फा कण प्रयोग के अंदर अपन ने गोल्ड की पन्नी का ही यूज क्यों करा। देखो पहली बात तो गोल्ड जो होता है मेलेबल होता है, गोल्ड, गोल्ड के मेलेबल या ऐसा समझ लो कि गोल्ड को ठोक ठोक के तो चद्दरों में कन्वर्ट कर सकते हो, बहुत लंबी तार बना सकते हो, मतलब उसकी बहुत पतली सी पन्नी बनाना संभव है। जैसे कि आप सबने वो चांदी का वर्क देखा होगा, सोने का वर्क देखा होगा मिठाइयों वगैरह पे, तो सोने की बहुत पतली पन्नी प्राप्त करना संभव है, पहली चीज तो ये है। दूसरी चीज ये है, जो हम अल्फा कण इसके ऊपर डाल रहे हैं वो काफी हल्का है, क्योंकि अल्फा कण एक्चुअली हीलियम कण है ना, आपका अल्फा कण वास्तव में तो हीलियम कण ही है। तो हीलियम का बच्चों परमाणु द्रव्यमान होता है चार और इसकी परमाणु क्रमांक यानी परमाणु द्रव्यमान संख्या होती है दो, ठीक है, तो इसका परमाणु क्रमांक होता है चार। यहाँ पर जो अपन ने सोना यूज किया ना, जो गोल्ड यूज करा है, जिसको अपन इंग्लिश में सॉरी इसका जो केमिकल फॉर्मूला है वो होता है अर्जेंटम एन, ये इसका परमाणु भार होता है बच्चों 79। अब ये 79 हीलियम के कंपैरिजन में बहुत ज्यादा द्रव्यमान है। तो आप ये समझ लो कि हमारे सामने एक बहुत बड़ी मोटी सारी दीवार है और आप उसके ऊपर एक बहुत छोटा सा पत्थर मार रहे हो, तो इट्स फाइन। लेकिन अगर वहां पर एक बहुत छोटा सा पत्थर होता और इस पत्थर से उस पत्थर को मारने की कोशिश करता तो कुछ नहीं होता। तो बेसिकली क्योंकि जो भी अपन गोल्ड यूज कर रहे हैं, ऑरम यूज कर रहे हैं, एयू की जगह एन क्यों लिखा मैंने, गोल्ड यानी जो ऑरम है उसका परमाणु द्रव्यमान बहुत ज्यादा है, तो वो एक तरीके से वॉल की तरह बहुत सारे परमाणु मिलकर के एक तरीके से दीवार की तरह बिहेव करेंगे और अल्फा कण छोटे छोटे पत्थर की तरह बॉल की तरह बिहेव करेंगे, जो अपन मारेंगे ना तो दीवार टूटेगी नहीं। तो क्योंकि गोल्ड का यानी ऑरम का यानी स्वर्ण का जो परमाणु द्रव्यमान संख्या होता है वो अल्फा कण के कंपैरिजन में काफी ज्यादा होता है, इसलिए अपन यहाँ पर अल्फा कण के सॉरी गोल्ड का यूज कर सकते हैं। जैसे एनसीईआरटी में पीछे प्रश्न भी पूछा था कि क्या हम इस गोल्ड की दीवार की जगह हाइड्रोजन की दीवार का यूज कर सकते हैं, हाइड्रोजन गैस की दीवार का यूज कर सकते हैं, तो हमने बोला नहीं कर सकते, क्योंकि हाइड्रोजन जो है वो हीलियम के कंपैरिजन में काफी हल्की होती है, इसलिए अगर हम उसके ऊपर डालेंगे भी ना तो बहुत सारी विचलित हो जाएगी और हमें जो हमें जो परीक्षित करना वो परीक्षित नहीं कर पाएंगे। ठीक है, चलिए, तो आई होप यहाँ तक सबको क्लियर हो गया होगा सारा जो भी कच्चा चिट्ठा है इसका। ठीक है, चलिए, तो यहाँ पर कुछ प्रेक्षण लिए गए, वो प्रेक्षण मैं आपको बता देता हूँ। मेजर तो वही है, जैसा मैंने आपको इस पर भी कोई ऐसा प्रश्न पूछे तो कभी गए नहीं है, तो घबराने वाली बात नहीं, पर फिर भी आपको पता होना चाहिए। पहली बात, अधिकतम अधिकतर अल्फा कण, अधिकतर अधिकतर अल्फा कण बिना विचलन के, बिना विचलन के, बिना विचलन के सीधे निकल गए, सीधे निकल गए। पहली चीज। कुछ कण, कुछ कण सूक्ष्म कोण से विचलित हो गए, सूक्ष्म कोण से विचलित हो गए, विचलित हो गए। ठीक है, आठ हजार में से कोई एक कण, आठ हजार में से एक कण 180 डिग्री से वापस लौट के आ गया, लौटकर आ गया। अब ऐसा क्यों हुआ होगा? तो इसके बेसिस पर रदरफोर्ड ने अपने कुछ बेसिकली कुछ निष्कर्ष निकाले कि भाई ये एक्सपेरिमेंट हुआ तो ऑब्वियस सी बात है, प्रेक्षण कुछ हुए, कुछ प्रेक्षित हुए चीजें। प्रेक्षित करने के बाद उन्होंने कुछ निष्कर्ष निकाले कि भाई हमारा जो परमाणु है ना, वास्तव में उसका धनावेशित पार्ट जो बहुत छोटा सा है। उस टाइम सिर्फ प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की खोज हुई थी, न्यूट्रॉन के बारे में किसी को पता ही नहीं था। तो उनके अकॉर्डिंग उन्होंने बोला कि जो धनावेशित पार्ट है वास्तव में पूरी तरीके से स्प्रेड नहीं है, फैला हुआ नहीं है, ये तो बहुत छोटे से भाग पर केंद्रित है, जिनका नाम उन्होंने नाभिक दिया। और इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, इस नाभिक के चारों तरफ वृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगाते रहते हैं, इस तरीके से कंटिन्यूअसली घूमते रहते हैं, घूमते रहते हैं। तो जब आपने इसके ऊपर अल्फा किरण डाली होगी तो जो अल्फा किरणें जो हैं वो काफी दूर से चली गई, लाइक अब क्योंकि ऑब्वियस सी बात है ये गोला है, है ना, हाँ, क्योंकि ये धनावेशित गोला है तो उसका कुछ ना कुछ क्षेत्र होगा ना, जहां जहां तक इसका बेसिकली बल कार्य करेगा, है ना, ये कुछ इसका क्षेत्र है जहां जहां तक इसका बल काम कर रहा है, मतलब यहां यहां तक ये बल लगा सकता है। अगर कोई अल्फा किरण आएगा तो उसके ऊपर ये मतलब कुछ ना कुछ प्रतिक्रिया करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा। तो जो अल्फा किरण इससे दूर है तो वो तो देखो बिना विचलन के सीधे निकल गया, उनको कोई मतलब भी नहीं है क्योंकि वो इसके प्रभाव क्षेत्र में आई नहीं। ये जो मैंने डॉटेड लाइन बना रखी है इसका एक तरह प्रभाव क्षेत्र है, मतलब अगर अल्फा कण यहाँ पर आएगा तो ये विचलित कर देगा। तो जैसे मान लो ये अल्फा कण इसके प्रभाव क्षेत्र में आ गया, क्योंकि इसके प्रभाव क्षेत्र में आ गया तो इस तरीके से डिविएट हो गया। ये आपका विचलन कोण, ये है आपका विचलन कोण, ये इसकी पथ की दिशा होनी चाहिए थी, लेकिन ये हो गया आपका इस डायरेक्शन विचलित हो गया, तो ये विचलन कोण। अगर अल्फा कण और ज्यादा इसके पास में से आएगा तो पूरे पूरे चांसेस है कि बहुत बड़े कोण से विचलित होगा, जैसे इस केस में हो रहा है, देखो देखो कितना बड़ा कोण है ये। और कोई अल्फा कण अगर सीधा जाकर के इसी से टकराए, पहली बात तो उसको कभी टच नहीं कर सकता, अगर टच करने की कोशिश करे तो नहीं कर सकता, सीधा इससे रिफ्लेक्ट बैक होकर आ जाएगा। तो ये सारी पॉसिबिलिटीज थी, इसलिए उन्होंने बोला कुछ निष्कर्ष निकाले। उसमें पहला निष्कर्ष उनका यही था कि परमाणु का अधिकतम पार्ट तो खोखला है, उसमें कुछ है ही नहीं, इसलिए अल्फा कण जो है बिना किसी विचलन के सीधे निकल गए। तो उनका पहला परीक्षण क्या था, सॉरी पहला निष्कर्ष क्या था, परमाणु का अधिकतर भाग अधिकतर भाग खोखला है, कुछ है ही नहीं उसके अंदर। दूसरी बात उन्होंने बोली कि परमाणु का जो धनावेशित भाग है बहुत ही छोटे से एरिया में है, बहुत ही छोटे से क्षेत्र में विद्यमान है, जिसे हम नाभिक कहते हैं। तो परमाणु का धनावेशित भाग धनावेशित भाग भाग सूक्ष्म क्षेत्र में सूक्ष्म क्षेत्र में विद्यमान है, क्षेत्र में विद्यमान है, जिसे नाभिक कहते हैं, जिसे नाभिक कहते हैं। ठीक है, कि इनके कुछ बेसिक निष्कर्ष और एक इलेक्ट्रॉन के बारे में बोला कि इलेक्ट्रॉन जो होता है नाभिक के चारों ओर वृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगाते हैं। इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर चारों ओर वृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगाते हैं। इनका ये लास्ट स्टेटमेंट ही इनके लिए एक तरीके से गड़बड़ बन गई। ये इनका एक सबसे बड़ा मेजर ड्रॉबैक था। इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर वृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगाते हैं, बस ये बोल दिया इन्होंने। अब उनसे पूछा कौन सी वृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगाना है भाई, बताओ नाभिक से कितना दूर? बोले जिस भी इच्छा में, जिस भी कक्षा में इच्छा करता है उसी कक्षा में जाकर के इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाता है। लेकिन रियलिटी में ऐसा नहीं होता, इलेक्ट्रॉन अपनी इच्छा से किसी भी कक्षा में जाके चक्कर नहीं लगाता। कुछ स्पेसिफिक कक्षाएं होती है जिनको अपन स्थायी, ये स्थायी कक्षा या इंग्लिश में अपन स्टेबल ऑर्बिट्स बोलते हैं, उन्हीं में इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा सकता है। तो वो ये बात नहीं बताए, तो इनके बारे में भी अपन पढ़ेंगे। इससे पहले अगर एक इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों तरफ घूम रहा है तो उसकी कितनी ऊर्जा होगी, अपन इन्होंने कैलकुलेट किया था तो वो अपन कैलकुलेट करेंगे। तो हमारा इसी के अंदर एक टॉपिक आता है इलेक्ट्रॉन वृत्ताकार कक्षा में घूमते हुए इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा। वृत्ताकार कक्षा में घूमते हुए घूमते हुए इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा। देखिए अगर कोई भी इलेक्ट्रॉन वृत्ताकार कक्षा में घूम रहा है तो ऑब्वियसली उसके पास कुछ ना कुछ वेग होगा, मतलब उसके पास गतिज ऊर्जा है, और ऑब्वियसली उसकी नाभिक से कुछ ना कुछ दूरी है, क्योंकि नाभिक उसके ऊपर एक तरीके से बल लगा रहा है या स्थिर वैद्युत की बल लगा रहा है, तो उसके पास स्थितिज ऊर्जा भी है, तो गतिज ऊर्जा भी है और स्थितिज ऊर्जा भी नाभिक के इलेक्ट्रॉन के पास। तो जैसे मान लीजिए हमारा नाभिक हो गया और इलेक्ट्रॉन इसके चारों तरफ वृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगा रहा है और इसकी त्रिज्या बच्चों आर है, इसकी त्रिज्या आर, आर कक्षा में चक्कर लगाना मान लेते हैं। मान लेते हैं इसका वेग जो है वो v है, ठीक। तो सबसे पहले अगर इलेक्ट्रॉन, मैंने जैसा आपको बोला, इसकी जो कुल ऊर्जा है वो किसके बराबर होगी, गतिज ऊर्जा प्लस स्थितिज ऊर्जा। देखो जहां तक गतिज ऊर्जा की बात है तो गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला होता है बच्चों हाफ एम वी स्क्वायर। अब ये हाफ एम वी स्क्वायर कहां से आएगा? ये आएगा कि भाई इसको वृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगाने के लिए आवश्यक अभिकेंद्रीय बल प्रोवाइड कौन कर रहा है, क्योंकि कोई भी वस्तु वृत्ताकार कक्षा में तभी चक्कर लगा सकती है जब उसे वृत्ताकार कक्षा में घुमाने के लिए कोई आवश्यक अभिकेंद्रीय बल प्रोवाइड करवा दे। अब क्योंकि इलेक्ट्रॉन ऋणावेशित है और आपका जो नाभिक है वो धनावेशित है, तो धनावेशित नाभिक इसको अपनी तरफ खींचने की कोशिश करेगा, यानी इसके ऊपर एक बल लग रहा है, केंद्र की ओर लग रहा है, जो कि है आपका जो अपन ने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा था, ठीक है, कूलाम बल जिसको आप बोल सकते हो, ठीक है, तो वो बल इसके ऊपर लग रहा है। तो इस इलेक्ट्रॉन को जो अभिकेंद्रीय बल प्रोवाइड करवा रहा है वो कौन प्रोवाइड करवा रहा है, वो कौन प्रोवाइड करवा रहा है, इलेक्ट्रॉन व नाभिक के बीच में जो लगने वाला लगने वाला स्थिर वैद्युत बल, जिसको कूलाम बल भी बोल सकते हो, स्थिर वैद्युत बल, ठीक है, नहीं प्रोवाइड करा रहा है। अब बच्चों बेसिकली अभिकेंद्रीय बल का formula M V square upon R होता है और इसका फॉर्मूला हमारे पास होता है के इलेक्ट्रॉन का आवेश K Q one Q two upon R R square. तो यहां से बेसिकली मेरे पास एक इलेक्ट्रॉन का तो मुझे आवेश पता है ई है। ये जो नाभिक है बच्चों, इस नाभिक का आवेश होगा जेड ई। अब जेड ई कैसे आया बच्चों, जेड यहाँ पर होता है परमाणु क्रमांक। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं मान लो बात करता हूँ सोडियम की, तो सोडियम का परमाणु क्रमांक होता है बच्चों ग्यारह, मतलब उसके नाभिक में कितना आवेश है ग्यारह प्रोटॉन है उसके पास, तो ग्यारह गुणा एक पॉइंट छह गुणा दस की घात माइनस का उन्नीस, इतना उसके पास धनावेश धनावेश होगा। तो बस इसलिए उसको डायरेक्ट जेड ई लिख देते हैं। यहाँ पर ई एक पॉइंट छह गुणा दस की घात माइनस उन्नीस के बराबर होता है। प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन के ऊपर आवेश तो समान ही होता है, ठीक। तो यहाँ पर अपन के लिख सकते हैं K E Z E K Q one Q two upon R square. बच्चों आप चाहो तो एक आर से एक आर काट सकते हो, कट गया। तो हमारे पास एम वी स्क्वायर का मान आ गया है K Z E square upon R. अब बच्चों क्योंकि मुझे तो गतिज ऊर्जा चाहिए, गतिज ऊर्जा का सूत्र होता है हाफ एम वी स्क्वायर, तो हाफ एम वी स्क्वायर किसके बराबर हो गया, नहीं तो गतिज ऊर्जा से मतलब है गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा, तो गतिज ऊर्जा को हम लिख देते हैं यहाँ पर ई और नीचे लिख देते हैं के, है ना, ये बराबर होता है हाफ एम वी स्क्वायर के। तो मेरे पास एम वी स्क्वायर का तो मान है ही रहा, तो K Z E square upon R ये मान है एम वी स्क्वायर का, और दो इसके भाग में आ जाए, फॉर्मूला आ गया इसका K Z E square upon two R. ये इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा है। ये किसने बताया था, ये बताया था हमारे रदरफोर्ड भैया ने। ये सब रदरफोर्ड की कहानी पढ़ रहे हैं, बोर्ड तक नहीं पहुंचा अभी। नेक्स्ट है बच्चों हमारे इसकी स्थितिज ऊर्जा। बच्चों देखो स्थितिज ऊर्जा की जहां तक बात है तो इसका फॉर्मूला अपन ने दूसरे चैप्टर में पढ़ा था। उसका फॉर्मूला होता है K Q one Q two upon R. इसमें आवेश लेते हैं। अब क्योंकि इलेक्ट्रॉन ऋणावेश है तो मैं माइनस का ई लूंगा, ये धनावेश तो प्लस का जेड ई लूंगा, और दूरी तो हमारे पास आर है, तो K minus E Z E upon R. Formula बन गया हमारे पास माइनस का K Z E square upon R. Notice कर लो बस, इसमें टू आ रहा है और इसमें टू नहीं आ रहा, इसमें प्लस आ रहा है, इसमें माइनस नहीं, सॉरी इसमें माइनस आ रहा है। तो और ये जो कुल ऊर्जा है वो कितनी आ गई, कुल ऊर्जा हमारे पास आ गई, इलेक्ट्रॉन की कुल ऊर्जा स्थितिज प्लस गतिज, स्थितिज ऊर्जा है ई के, सॉरी गतिज ऊर्जा है ई के और स्थितिज ऊर्जा है यू. ये हमारे पास है K Z E square upon two R और ये हमारे पास माइनस का K Z E square upon R.
सिंपल। अब आप देख लो इन दोनों में से मैं K Z E square upon R common ले सकता हूँ। वन अपॉन टू माइनस एक ही बचेगा, कुछ नहीं तो एक तो बचना ही है। अब बच्चों जब इसका एलसीएम एलसीएम लेके सॉल्व कॉल करोगे तो हमारे पास कुछ इस तरीके का आएगा, माइनस का one upon two K Z E square upon two R. अब नोटिस करो ये ऊर्जा जो कुल ऊर्जा है इसकी, वो इसको चलो कुल ऊर्जा को ई बोल देते हैं, तो जो कुल ऊर्जा है वो एक्चुअली स्थिति ऊर्जा के बराबर ही है, लेकिन ऋणात्मक में। और अगर गतिज ऊर्जा से कंपेयर करो तो उसकी जस्ट हाफ है। तो एक रिलेशन आपको याद रखना है कि कुल ऊर्जा जो होती है वो गतिज ऊर्जा के ऋणात्मक और स्थितिज ऊर्जा के आधे के बराबर होती है। बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन है, ध्यान रखना। ये हमें फॉर्मूले से पता चल रहा है कि जो कुल ऊर्जा है माइनस का K Z square upon two R, ये स्थिति ऊर्जा दिख रही है, उसके आगे माइनस का साइन लगा दो तो आ जाए, सॉरी गतिज ऊर्जा के आगे माइनस का साइन लगा दो तो कुल ऊर्जा आ जाएगी। और स्थिति ऊर्जा में क्योंकि टू आ रहा है वहां पर तो नहीं, मतलब सॉरी स्थिति ऊर्जा में टू आता है, इसमें नहीं है, स्थिति ऊर्जा में नहीं आता, इसमें आ रहा है। तो बेसिकली आप अगर स्थिति ऊर्जा को दो से भाग दे दोगे तो हमारी कुल ऊर्जा आ जाएगी, इसलिए you by two लिखा है, ठीक है। अच्छा यहाँ पर वैल्यू, टोटल वैल्यू नेगेटिव क्यों आ रही है? क्योंकि इलेक्ट्रॉन नाभिक से बंधा हुआ है। अगर इलेक्ट्रॉन नाभिक से बंधा हुआ नहीं होता तो ये वैल्यू पॉजिटिव आती। तो अगर कोई चीज किसी से बंधी हुई होती, जैसे मैं सैटेलाइट की ऊर्जा निकालूंगा तो नेगेटिव ही आएगी, क्योंकि सैटेलाइट पृथ्वी से बंधी हुई है। चलिए, तो ये अपन ने एक इलेक्ट्रॉन की कुल ऊर्जा निकाल ली है। अब यहाँ पर अपन पढ़ लेते हैं कि क्या-क्या रीजन थे जिसकी वजह से आपका ये मॉडल फेल हो गया। देखो सीधी सीधी सी बात है, ये नाभिक के स्थायित्व को नहीं समझा पाए। तो सबसे बड़ी इनकी प्रॉब्लम थी, मैं थ्योरी पूरी नहीं लिख रहा हूँ, पहले बता रहा हूँ, नाभिक का स्थायित्व सबसे बड़ा रीजन यही था जिसकी वजह से इनका मॉडल फेल हो गया, कि नाभिक के स्थायित्व को समझा नहीं पाए। इसकी थ्योरी आप नोट्स में से लिख सकते हो, बोल के मैं आपको सारी बता रहा हूँ, डोंट वरी। लेकिन अगर आपको थ्योरी पढ़नी है तो प्लीज़ आप नोट्स को रिकमेंड करें, मैं इतनी सारी थ्योरी नहीं लिख पा सकता, ठीक है, और मुझे समय नहीं मिला, नहीं तो मैं डाल देता हूँ। है क्या नाभिक का स्थायित्व? देखो इनके अकॉर्डिंग ये धनावेशित कण है और इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों तरफ वृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगा रहे हैं। कौन सी कक्षा में चक्कर लगा रहे हैं इनसे पूछा गया तो बोले जो जिस, जिस त्रिज्या में मन करे उस त्रिज्या में वृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगाता रहेगा। मैंने कहा ठीक है। हमने कहा इलेक्ट्रॉन अगर वृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगा रहा है और कोई भी चीज अगर वृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगाती है तो ऑब्वियस सी बात है वो त्वरित गति करती है। त्वरित गति कैसे? भाई इसके ऊपर बल लग रहा है यार, इसका मतलब इसकी गति त्वरित है क्योंकि हर बिंदु पर इसका वेग की दिशा चेंज हो रही है। भले इसकी स्पीड यानी इसका बोल सकते हो चाल नियत है, लेकिन वेग तो नियत नहीं है। इसका मतलब ये त्वरित गति कर रहा है। ये इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है? त्वरित गति कर रहा है। और अगर कोई आवेशित कण त्वरित गति करता है, अगर कोई आवेशित कण, ये एक आवेशित कण ही ना, इलेक्ट्रॉन एक आवेशित कण है, तो अगर ये कोई त्वरित गति करता है तो आवेश त्वरित आवेशित कण जो होता है वो विद्युत चुंबकीय तरंगें उत्सर्जित करता है।
अगर कोई आवेशित कण रेस्ट में रुका हुआ है तो विद्युत क्षेत्र उत्पन्न करेगा। अगर कोई आवेशित कण नियत वेग से गतिशील है तो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करेगा। और अगर कोई आवेशित कण त्वरित गति कर रहा है, मतलब उसका वेग बार बार चेंज हो रहा है, तो विद्युत चुंबकीय तरंगें उत्पन्न करेगा। तीन पॉसिबिलिटीज मैंने आपको बता रखी है। तो यहां पर हमारा इलेक्ट्रॉन त्वरित गति कर रहा है, उसका वेग बार बार चेंज हो रहा है, इसका मतलब विद्युत चुंबकीय तरंगें उत्सर्जित करेगा। अब अगर कोई भी आवेशित कण विद्युत चुंबकीय तरंगें उत्सर्जित कर रहा है तो धीरे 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 कहीं ना कहीं उसकी एनर्जी का लॉस होना चालू हो जाएगा। क्योंकि मेरे पास बहुत सारी एनर्जी है, लेकिन मैं अपनी एनर्जी धीरे धीरे बर्बाद करता जा रहा हूँ। जब मैं धीरे धीरे अपनी एनर्जी बर्बाद करता जाऊंगा तो इलेक्ट्रॉन थकता जाएगा। जब इलेक्ट्रॉन थकेगा तो क्या होगा, उसकी त्रिज्या छोटी होगी, फिर अगले स्टेप में उसकी त्रिज्या और छोटी होगी, फिर और छोटी होगी, फिर और छोटी होगी, होते होते ही नाभिक में जाकर के बढ़ जाएगा। और अगर इलेक्ट्रॉन नाभिक पे भिड़ता है तो आप सोच भी नहीं सकते, इतना बड़ा धमाका होगा कि पूरा यूनिवर्स बर्बाद हो सकता है। ठीक है, मतलब इनके अकॉर्डिंग नाभिक एग्जिस्ट नहीं, सॉरी परमाणु स्थायी नहीं है, परमाणु की स्टेबिलिटी को नहीं समझा पाए, नाभिक और इलेक्ट्रॉन तो जाकर के टकरा गए, खत्म हो गया सब कुछ, ब्रह्मांड खत्म कर दिया उन्होंने तो। तो बेसिकली ये नाभिक के स्थायित्व को एक्सप्लेन ही नहीं कर पाए कि नाभिक स्टेबल, सॉरी परमाणु नाभिक गलत बोल रहा हूँ, परमाणु स्टेबल क्यों है, है ना, परमाणु के स्थायित्व को नहीं समझा पाए। अरे मैं नाभिक क्यों लिखा यार, दिमाग में इतना नाभिक नाभिक क्यों चल रहा है, परमाणु है भाई बच्चों, चैप्टर का नाम परमाणु है तो परमाणु की बात करेंगे ना। हाँ, तो ये परमाणु के स्थायित्व को नहीं समझा पाए कि परमाणु स्थायी क्यों है, क्यों स्टेबल रहता है यार। अगर परमाणु स्टेबल नहीं होता तो मैं, आप और ये सारी चीजें कैसे बनती, ठीक है ना, ये ब्रह्मांड ही नहीं बनता। दूसरी चीज वही जो हमारा रदरफोर्ड जे जे थॉम्सन भी समझा पाया था, वही हाइड्रोजन का रेखिक स्पेक्ट्रम, ये एक्सप्लेन नहीं कर पाया इनका मॉडल, मतलब तो हाइड्रोजन का रेखिक स्पेक्ट्रम ये भी एक्सप्लेन नहीं कर पाए। तो ये दो मेजर चीजें थी जिसको ये एक्सप्लेन नहीं कर पाए, इसलिए इनका मॉडल फेल हो गया। दोनों की थ्योरी आप चाहो तो हमारे नोट्स में से एज it is copy कर सकते हो, आप सबको पता ही है ना। तो मैं इस चीज़ को बाद में नहीं लिख रहा क्योंकि आप सबको पता है एग्जाम में आने के चांसेस कम ही है। चलिए, तो इसी के साथ ही आपका रदरफोर्ड का मॉडल खत्म होता है। मैंने संकट प्रांचल और एक परमाणु की आकार कैसे ज्ञात करते हैं वो टॉपिक मैंने यहाँ पे कवर नहीं करवाया है। अब बात करते हैं बच्चों हमारा जे जे थॉम्सन का मॉडल। जे जे थॉम्सन के मॉडल में बच्चों सबसे पहले हमें पढ़नी पड़ती है अभिग्रहित, मतलब उनके क्या पोस्टुलेट थे, मतलब पोस्टुलेट्स या फिर अभिग्रहित वो चीजें होती हैं जिसका कोई एक्सपेरिमेंटल प्रूफ नहीं होता है, बोल दी गई, ठीक है, वो होता है अभिग्रहित या सेल्फ प्रूव्ड स्टेटमेंट भी आप बोल सकते हो, खुद मतलब जिसको प्रूफ नहीं करने की जरूरत पड़े, ठीक है। तो ऐसी अभिग्रहित या पोस्टुलेट्स जो है, संकल्पनाएं जो हमारे डी ब्रॉगली ने भी दी थी, तो इन्होंने भी वैसे संकल्पनाएं दी, लेकिन इनकी संकल्पनाएं कहीं ना कहीं बहुत सारी चीजों पर एप्लीकेबल थी, इसलिए इनकी चीजों को सच मान लिया गया। अब हमारे रदरफोर्ड के अभिग्रहित के ऊपर कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं, यूपी बोर्ड के अंदर आया है, परमाणु बोर के परमाणु प्रारूप के अभिग्रहितों को लिखिए और इसके आधार पर हाइड्रोजन परमाणु की बोर कक्षा की त्रिज्या का सूत्र निर्गमित कीजिए। तो अभी हम सबसे पहले तो पोस्टुलेट यानी अभिग्रहित लिखने वाले हैं, जो बोर्ड के इस प्रश्न ने पूछा है। दोनों चीजें पूछी, त्रिज्या की गणना भी पूछ ली और साथ के साथ हमसे अभिग्रहित भी पूछ लिया। तो काफी बड़ा प्रश्न बन गया, शायद पांच नंबर का था। तो सबसे पहले तो अपन लिखने वाले बच्चों बोर के मॉडल के अभिग्रहित, ठीक है। तो बोर के परमाणु मॉडल के अभिग्रहित, अगर एग्जाम में प्रश्न आ जाता तो आप उसको शॉर्ट में भी लिख सकते हो, जरूरी नहीं जबरदस्ती इसको बड़ा कर करके लिखना है। कभी कभी एग्जाम में ऐसा भी पूछा जाता है, जैसे अपन तीन अभिग्रहित पढ़ेंगे तो कभी कभी एग्जामिनर आपसे दो अभिग्रहित पूछ लेता है। जैसे मान लो पांच नंबर का है प्रश्न, तो एक नंबर का पहला अभिग्रहित, एक नंबर का दूसरा अभिग्रहित, एक नंबर का तीसरा अभिग्रहित और दो नंबर का आपका आ, पर ये इसका जो त्रिज्या है इसका फॉर्मूला डेराइव करने का। इस तरीके से मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन होता है। तो देखो सबसे पहला अभिग्रहित तो हमारे रदरफोर्ड भैया भी देखे गए थे कि भाई अगर कोई भी इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों तरफ चक्कर लगा रहा है तो उसे आवश्यक अभिकेंद्रीय बल जो होता है वो इलेक्ट्रॉन और नाभिक के बीच में लगने वाला स्थिर वैद्युत बल या कूलाम बल प्रोवाइड करता है, ठीक है। वो जो उनकी वही बात थी जो पीछे भी अपन पढ़ कर ना कि भाई इलेक्ट्रॉन के पास चलने की ताकत कहाँ से आ रही है, वृत्ताकार कक्षा में क्यों चक्कर लगा रहा है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन और नाभिक के बीच में कहीं ना कहीं जो है कूलाम बल लग रहा है या स्थिर वैद्युत बल लग रहा है, इसलिए, ठीक है। तो पहला पोस्टुलेट इनका यही है आ, कि इलेक्ट्रॉन को वृत्ताकार कक्षा में, इलेक्ट्रॉन को वृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगाने के लिए, चक्कर लगाने के लिए, लगाने के लिए आवश्यक अभिकेंद्रीय बल, आवश्यक अभिकेंद्रीय बल, अभिकेंद्रीय बल इलेक्ट्रॉन एवं नाभिक के मध्य, एवं नाभिक के मध्य लगने वाला, लगने वाला, लगने वाला स्थिर वैद्युत की, स्थिर वैद्युतिकी बल प्रदान करता है, प्रदान करता है, ठीक। तो मान लीजिए मेरा नाभिक है, ये मेरा इलेक्ट्रॉन, और मान लीजिए मेरा इलेक्ट्रॉन एनवी कक्षा में घूम रहा है, जैसे मैंने वहां पे पहली कक्षा में माना था ना, मैं यहाँ पे मान के चल रहा हूँ मेरा इलेक्ट्रॉन एनवी कक्षा में घूम रहा है, तो एनवी कक्षा में बच्चों इसकी त्रिज्या है आर एन और एनवी कक्षा में इसका वेग है वी एन। तो आर एन का मतलब यहाँ पर एनवी कक्षा की त्रिज्या, मतलब दो तीन चार कुछ भी हो सकते हैं, अपन एक जनरल एक्सप्रेशन के बारे में बात करें तो एनवी कक्षा की त्रिज्या, ऐसे ही वी वी एन क्या है, एनवी कक्षा का वेग, एनवी कक्षा का वेग। अच्छा मैंने नीचे कक्षा नहीं लिखा, कक्षा की त्रिज्या, ठीक है। तो अगर यही सेम बात है, सीधी सी बात, अगर ये घूम रहा है इसके चारों तरफ, वही परमाणु क्रमांक इसका z है, तो इस केस में हमारे पास हो जाएगा एम वी स्क्वायर की जगह पर लिखेंगे एम वी एन का स्क्वायर अपॉन आर एन, वही बस एन एन लगाएंगे और कुछ नहीं, upon sorry equals to K Z E E upon R N का स्क्वायर। बच्चों एक घात से सीधी सीधी एक घात चली, नहीं आता समझ तो आर एन को वहां पे ले जाओ, एक पावर से एक पावर चली जाएगी आपकी। फॉर्मूला हमारे पास आ रहा है, देखो हम लिख देते हैं के जेड ई स्क्वायर बराबर M V square into N. ये हमारा आ गया फर्स्ट पार्ट, है ना, ये हमारे बाद में काम आएगा, तो अभी हम इसको समीकरण नंबर एक डाल करके छोड़ देते हैं, बाद में यूज करेंगे इसको, ठीक। चलिए दूसरी तरफ चलते हैं अपन। दूसरा पोस्टुलेट जो है, जो हमारे रदरफोर्ड भैया नहीं समझा पाए थे कि भाई इलेक्ट्रॉन जो होता है किसी भी कक्षा में घूमता है, ऐसा नहीं होता। इलेक्ट्रॉन जो होता है कुछ स्पेसिफिक ऑर्बिट्स में घूमता है, यानी कुछ निश्चित कक्षाओं में घूमता है, उनको अपन स्थायी कक्षाएं स्टेबल ऑर्बिट्स बोलते हैं। और ये कक्षाएं क्या होती हैं, इन कक्षाओं का जो भी कोणीय संवेग होता है, ठीक है, बोले तो एल, वो एच अपॉन टू पाई का पूर्ण गुणज होता है, ठीक है। तो दूसरा स्टेटमेंट, अब मैं कोणीय संवेग यहाँ पे आपको नहीं समझा सकता, बहुत लंबा खिंच जाएगा। अगर आपको फिर भी किसी को जानना है, इलेवेंथ क्लास का टॉपिक था, पर फिर भी मैंने नॉर्मल क्लास में एक्सप्लेन किया था। तो आ, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन केवल निश्चित कक्षाओं में निश्चित कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं, चक्कर लगाते हैं, जिन्हें स्थायी कक्षाएं कहते हैं, जिन्हें स्थायी कक्षाएं कक्षाएं कहते हैं कहते हैं। इन कक्षाओं का, इन स्थायी कक्षाओं की बात कर रहा हूं, इन कक्षाओं का कोणीय संवेग कोणीय संवेग h अपॉन टू पाई का पूर्ण गुणज होना चाहिए, पूर्ण गुणज होता है। इन कक्षाओं का कोणीय संवेग h अपॉन टू पाई का पूर्ण गुणज होता है।
ये स्टेटमेंट है, काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। कहने का क्या मतलब है कि इलेक्ट्रॉन ऐसे नहीं कोई भी कक्षा में घूम लेगा, इलेक्ट्रॉन उन्हीं कक्षा में घूम सकता है जिसका कोणीय संवेग जो होता है एच अपॉन टू पाई का पूर्ण गुणज। पूर्ण गुणज का मतलब है कि वो एच अपॉन दो पाई के बराबर होना चाहिए, दो एच अपॉन दो पाई के बराबर होना चाहिए, तीन एच अपॉन तीन पाई के बराबर होना, दो पाई के बराबर होना चाहिए, चार एच अपॉन दो पाई के बराबर होना, मतलब एच अपॉन दो पाई का पूर्ण गुणज। जैसे मान लो एच अपॉन टू पाई को सॉल्व करने पे मान लो फॉर एग्जाम्पल एक नंबर आया दो गुणा दस की घात माइनस का चौंतीस, फॉर एग्जाम्पल सिर्फ एग्जाम्पल दे रहा हूँ, मान लो आया, तो जो भी जितनी भी कक्षा है उन सबका कोणीय संवेग इस नंबर का पूर्ण गुणज होना चाहिए। मतलब वो मतलब जैसे मैंने आपको बोला दो गुणा दस की घात माइनस का चौंतीस, तो वो चार हो सकता है, छह हो सकता है, आठ हो सकता है, दस हो सकता है, बारह हो सकता है, चौदह हो सकता है, सोलह हो सकता है, अठारह, मतलब इस संख्या का गुणज होना चाहिए, दो का गुणज होना चाहिए बेसिकली। एग्जाम्पल दिया, समझ रहे ना। तो बच्चों कोणीय संवेग जो होता है, एनवी कक्षा की कोणीय संवेग की बात कर रहा हूं, एनवी कक्षा का कोणीय संवेग बच्चों ये हमारे पास होगा, इसको अपन रिप्रेजेंट करेंगे बच्चों एल से रिप्रेजेंट करते हैं, एनवी कक्षा की बात करो इसलिए एल एन बराबर हो गया एच अपॉन टू पाई का पूर्ण गुणज, इसलिए अपन इसको एन से गुणा कर देते हैं। ठीक बच्चों, कोणीय संवेग का वैसे फॉर्मूला होता है M V R sine theta, लेकिन क्योंकि इलेक्ट्रॉन अगर वृत्ताकार कक्षा में गति कर रहा है तो वेग की दिशा और त्रिज्या की दिशा बाहर की तरफ लेते हैं, तो त्रिज्या की दिशा और वेग की दिशा एक दूसरे के लंबवत है, इसलिए हम जो है साइन थीटा को यहाँ पे नहीं लिखते, हम डायरेक्ट क्या फॉर्मूला में लिख देते हैं, क्योंकि एनवी कक्षा की बात है तो एम वी आर की जगह M V N R N लिख रहा हूँ बस मैं, और N H upon two pi. ठीक, तो हमारा फॉर्मूला बन गया, स्टेटमेंट बन गया N H is upon two pi is equals to M V N R N. ये हमारा सेकंड पार्ट है जो हमारे अभी काम आएगा, इसको तो समीकरण नंबर दो डाल के छोड़ देते हैं। ठीक है ना, बस एक ही चीज का ध्यान रखिएगा जब भी ये समीकरण लिखें, जैसे यहाँ पर आप नोटिस कीजिए कि मैंने एम वी स्क्वायर वाली टर्म यहाँ लिखी है, मैंने भी एम वी आर एन वाली टर्म यहाँ लिखी है, तो इस चीज का ध्यान रखना बस, या तो लेफ्ट में या तो राइट में, कहीं पे भी हो सकती है, पर लिखना उसके हिसाब से। चलिए तो थर्ड पोस्टुलेट के बारे में बात करते हैं। थर्ड पोस्टुलेट यानी थर्ड अभिग्रहित हमारे पास क्या है कि जब इलेक्ट्रॉन कभी भी ऊर्जा को अवशोषित करता है, मान लीजिए इलेक्ट्रॉन किसी वृत्ताकार कक्षा में घूम रहा है और बाहर से उसको कोई ऊर्जा मिल जाती है, ठीक है, फोटॉन्स की फॉर्म में, तो जब उसको ऊर्जा मिलेगी तो इलेक्ट्रॉन जो है अपने निम्न ऊर्जा स्तर से, मतलब जिस भी कक्षा में घूम रहा है उससे उच्च ऊर्जा स्तर में चला जाएगा। ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल टीचर ने आपको एक काम दिया, आप मान लो कि अभी तो आप बारहवीं में आई गए हो, मान लो आप सातवीं क्लास में हो, टीचर ने आपको काम दिया, आपको एक प्रिविलेज दे दी कि यार जाके नौवीं क्लास से इस बच्चे की कॉपी लेकर आओ, तो टीचर ने प्रिविलेज दिया आपको, एक टीचर ने एक तरीके का आपको रिवॉर्ड दिया, मतलब टीचर ने आपको एक तरीके की आप बोल सकते हो पावर दी कि हाँ भाई तुम नाइन्थ क्लास में जा सकते हो, आप नाइन्थ क्लास में पढ़ने थोड़ी ना जा रहे हो, वहां पे तो आप सिर्फ दो मिनट का काम करने जा रहे हो। तो इलेक्ट्रॉन भी बाहर से इस तरीके से ऊष्मा को क्या करता है, सॉरी ऊर्जा को क्या करता है, अवशोषित करता है। अवशोषित करने के बाद वो अपने निम्न ऊर्जा स्तर से उच्च ऊर्जा स्तर में भाग जाता है।
लेकिन वहां पर वो रह नहीं सकता। ये इलेक्ट्रॉन की मजबूरी है कि वहां पर वो रह नहीं सकता। तो जब मैंने बच्चे को सेवेंथ क्लास से नाइन्थ क्लास में भेजा तो ऑब्वियसली बात तो वहां रह थोड़ा ना सकता, उसकी क्लास थोड़ी ना, उसकी क्लास तो सातवीं क्लास है, पर मैंने उसको काम से भेजा, ठीक है, उसका काम हो गया, तो वो वापस अपनी क्लास में आएगा ही, काम खत्म उसका। तो इलेक्ट्रॉन के साथ भी सेम कहानी है। इलेक्ट्रॉन जब निम्न ऊर्जा स्तर में होगा तो ऊर्जा अवशोषित करके उच्च ऊर्जा स्तर में चला जाएगा, वहां पर कुछ समय तक रहेगा, फिर ऑटोमेटिकली नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो इसको अपन बोलते हैं जब इलेक्ट्रॉन निम्न ऊर्जा स्तर से उच्च ऊर्जा स्तर में जा रहा है, मतलब वो उस ऊर्जा का अवशोषण कर रहा है। इसी तरीके से जब वो उच्च ऊर्जा स्तर से निम्न ऊर्जा स्तर में आएगा तो उसी ऊर्जा का उत्सर्जन कर देगा, मतलब उसी फोटोन को बाहर निकाल देगा, ठीक है। तो इस चीज का ध्यान रखिएगा, ये एक्चुअली इलेक्ट्रॉन के ट्रांजैक्शन को बताते हैं, है ना। इलेक्ट्रॉन एक ऊर्जा स्तर से दूसरी ऊर्जा स्तर में संक्रमित कैसा होता है, ट्रांजैक्शन मतलब संक्रमण, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन जब निम्न ऊर्जा स्तर से निम्न ऊर्जा स्तर से उच्च ऊर्जा स्तर में संक्रमित होता है, उच्च ऊर्जा स्तर में स्तर उच्च ऊर्जा स्तर में संक्रमित होता है, संक्रमित होता है तो ऊर्जा का अवशोषण करता है, ऊर्जा का अवशोषण करता है, अवशोषण करता है। इसी प्रकार इसी प्रकार जब इलेक्ट्रॉन उच्च ऊर्जा स्तर से निम्न ऊर्जा स्तर में संक्रमित होता है, उच्च ऊर्जा स्तर से निम्न ऊर्जा स्तर में निम्न ऊर्जा स्तर में संक्रमित होता है, अरे में संक्रमित होता है, संक्रमित होता है तो ऊर्जा का उत्सर्जन करता है, ऊर्जा का उत्सर्जन करता है, उत्सर्जन करता है, ठीक। तो मान लीजिए ये एक ऊर्जा स्तर, ये दूसरा ऊर्जा स्तर है, इलेक्ट्रॉन इस ऊर्जा स्तर से इस ऊर्जा स्तर में संक्रमित हुआ। मान लीजिए ये N1 ऊर्जा स्तर है और ये N2 ऊर्जा स्तर है, मान लो दो से चार, दो से दस किसी में संक्रमित हो रहा है, तो इसके लिए इसको बाहर से ऊर्जा चाहिए होगी और ये ऊर्जा इसको फोटोन के रूप में मिलती है, ठीक है। तो ये जो ऊर्जा का अंतर है ना, मान लीजिए इसमें ऊर्जा इस, इस पर्टिकुलर स्तर में इसकी ऊर्जा E1 है और इस ऊर्जा स्तर में इसकी ऊर्जा E2 है, तो बच्चों E2 minus E1 जो होगा वो किसके बराबर होगा, एच न्यू, क्योंकि ये फोटोन के रूप में ऊर्जा को अवशोषित कर रहा है। मतलब दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट की ऊर्जा इसको मिली, तो जब ये नीचे से ऊपर की तरफ जाएगा तो इनकी ऊर्जा का अंतराल ऑब्वियसली दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट होना चाहिए, क्योंकि जितनी ऊर्जा इतनी इसको मिली है उसी के हिसाब से संक्रमित होगा। ज्यादा मिली तो ज्यादा ऊपर जाएगा, कम मिली तो कम ऊपर जाएगा। जैसे मैंने बच्चे को नौवीं क्लास में भेजा, अब मान लो मैं बारहवीं क्लास तक के बच्चों को पढ़ाता हूँ तो मैं ऑब्वियसली सातवीं क्लास के बच्चों को बारहवीं क्लास में भेज सकता हूँ, तो मैंने जितनी ऊर्जा उसको दूंगा उतना ऊपर हो जाएगा। तो सीधी सी बात है, इलेक्ट्रॉन भी जितना ज्यादा ऊर्जा का अवशोषण करेगा उतनी ऊपर ऊर्जा स्तर में जा सकता है। तो इनकी ऊर्जाओं का जो अंतर होगा वो एच न्यू के बराबर होगा, ध्यान रखिएगा। ये भी अपन बाद में यूज करेंगे, बट राइट नाउ नहीं। इसी तरीके से इलेक्ट्रॉन अगर मान लीजिए किसी उच्च ऊर्जा स्तर से निम्न ऊर्जा स्तर में जा रहा है, जैसे मान लीजिए वो इस ऊर्जा स्तर E2 से निम्न ऊर्जा स्तर E1 में, यानी N2 से N1 में संक्रमित हो रहा है, तो इस केस में वो इस बार ऊर्जा को उत्सर्जित करेगा, ठीक है ना। वही जितनी ऊर्जा उसने ली थी उतनी ऊर्जा वापस भी कर देगा, ऐसा नहीं अपने पास कुछ रख लेगा बैठ के, नहीं, जितनी ली उतनी उसकी वापस भी कर देगा, ठीक है। तो ये तीन पॉस्टुलेट्स है, आई होप सबको क्लियर हो गए होंगे। इसमें से दूसरा मे भी आपको थोड़ा सा अनक्लियर रहा हो, लेकिन स्टेटमेंट लर्न कर लीजिएगा, ज्यादा कुछ है नहीं इसमें। अब जैसे हमारे इस पर्टिकुलर प्रश्न ने तो त्रिज्या पूछी थी, पर मैं इसमें सारी चीजें कैलकुलेट करूंगा, मैं इसमें वेग भी कैलकुलेट करूंगा, इसमें मैं त्रिज्या भी कैलकुलेट करूंगा, आवृत्ति भी कैलकुलेट करूंगा, आवर्तकाल भी कैलकुलेट करूंगा और हमारा समय अंतराल भी कैलकुलेट करूंगा, ऊर्जा भी कैलकुलेट करूंगा। तो जो मैंने दो इक्वेशन बनाई थी, फर्स्ट इक्वेशन और ये सेकंड इक्वेशन, सबसे पहले मैं इन दोनों को भाग दूंगा। क्यों दूंगा? क्योंकि जैसे मैं इन दोनों इक्वेशन को भाग दूंगा, एक काम करता हूँ, भाग देने से पहले एक छोटा सा काम करूंगा मैं। आ, एक खा गया ना मैं यहाँ पे, हाँ यहाँ से एक आर एन खा गया, यहाँ से एक आर एन बच रहा है बच्चों, यहाँ पे एक आर एन बच रहा है। एक काम करो, इस आर एन को इधर ले आओ, मैं भूल गया हूँ उस आर एन को लिखना, कोई बात नहीं, एक आर एन बचा ना, इसको इधर ले आओ, हाँ अब ठीक है। तो एक काम करूंगा, मैं दोनों इक्वेशन को भाग दूंगा। जब मैं दोनों इक्वेशन को भाग दूंगा तो ध्यान से देखो, एम से एम कट जाएगा, वी एन से वी एन कट जाएगा, आर एन से आर एन कट जाएगा, एक वी एन बच जाएगा। तो मैं समीकरण एक को दो से भाग दे दूंगा, तो समीकरण एक डिवाइडेड बाय दो करने पर, अगर हमने ऐसा किया तो करने पर देखो क्या मिला। राइट हैंड साइड में जैसे मैंने आपको बोला M V N square R N था, इसके नीचे M V N R N था। राइट हैंड साइड इधर सॉरी लेफ्ट हैंड साइड में वहां पर हमारे पास था के जेड ई स्क्वायर और यहाँ पर हमारे पास था N H upon two pi. सीधा सीधा लिख दो, तो यहाँ पर हमारे पास आ रहा है के जेड ई स्क्वायर और N H upon two pi. Notice करिए एम से एम कट गया, आर एन से आर एन कट गया, पावर एक से एक गई, यहाँ पे एटलीस्ट हमारे पास वी एन बचा है। तो बच्चों वी एन किसके बराबर हो रहा है देखो, ये भाग वाला आप सबको पता गुणा में चला जाता है, तो K Z E square into two pi upon N H.
ठीक है बच्चों, इसमें के का मान आप सबको बताओ one upon four pi epsilon naught होता है, लिख देता हूँ one upon four pi epsilon naught K का मान है। इसमें टू पाई को आगे रख दो क्योंकि ये भी कांस्टेंट है, ई ए कांस्टेंट, ई स्क्वायर आगे कांस्टेंट है एज इट इज रख दो, एच कांस्टेंट आगे पटक दो, जो कांस्टेंट नहीं वो एक तो जेड और एक ये एन, ठीक है ना, क्योंकि आप अलग अलग परमाणुओं की बात कर सकते हो, उनका अलग अलग परमाणु क्रमांक होगा, और मैं अलग अलग वृत्ताकार त्रिज्याओं की बात, सॉरी अलग अलग ऊर्जा स्तरों की बात कर सकता हूँ, अलग अलग कक्षाओं की बात कर सकता हूँ, तो उसके हिसाब से एन चेंज हो, तो जेड और एन चेंज हो सकता है, बाकी कुछ नहीं। यहाँ पे देखो आपका पाई से आपका पाई कट गया, दो से आपका इसको दो को आपने काटा, वी एन का एक काफी लंबा चौड़ा फॉर्मूला हमारे पास आ गया है, वो आ रहा है E square upon two epsilon naught H. बच्चों इसमें जब सारी वैल्यूज आप रखोगे, ठीक है ना, सारी वैल्यूज आपको रखनी है, ई की वैल्यू एक पॉइंट छह गुणा दस की घात माइनस उन्नीस, एच जानते हो छह पॉइंट छह तीन गुणा दस की घात माइनस चौंतीस, एप्सिलॉन नॉट आठ पॉइंट आठ पाँच गुणा दस की घात माइनस बारह। ये सारी वैल्यू रखने के बाद आपको तो एग्जाम में सीधा सीधा फॉर्मूला याद रखना है। और बच्चों फॉर्मूला होता है हमारे पास V N is equals to दो पॉइंट दो गुणा दस की घात छः, जेड बाई एन याद रखिएगा, जेड बाई एन कंपलसरी है, जेड बाई एन और ये वैल्यू मीटर पर सेकंड में आएगी क्योंकि वेग है। I hope सबको वी एन की वैल्यू समझ आ गई, लेकिन इस पर्टिकुलर प्रश्न में वी एन नहीं पूछा था, इसने तो आर एन पूछा था। तो अब सीधी सी बात है, अगर इस वी एन वाले वैल्यू को मैं इसमें डाल दूं तो आर एन निकल जाएगा, सिंपल सिंपल है। तो उसको मैं समीकरण दो मिनट देखता हूँ। तो वी एन का मान कौन सा जो पीछे लिखा था, वी एन का मान समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो और क्या था, N H upon two pi को तो छोड़ दो, इसका तो कुछ नहीं कर सकता मैं। यहाँ पे था एम बी आर था ना, तो बी एन के जगह ये नहीं रखना, जो पीछे पड़ा था पड़ा रखना, ई स्क्वायर अपॉन वाला, E square upon two epsilon naught H Z by N, ये किसकी वैल्यू है, एम वी आर, तो आर एन, आर एन चाहिए, बाकी सबको उधर फेंको, जो जो कट सकता है उसको काटने का, कुछ नहीं कट रहा है यार, वैसे दो से दो कट रहा है और कुछ नहीं, बाकी सबको फेंको उधर। देखो एन इंटू एन तो एन स्क्वायर हो गया, उसको तो बाहर फेंको। जेड का कुछ है नहीं कोई भाई, तो जेड को भी छोड़ दो। देखो एन गया है ना, इसको छोड़ दो, एच इंटू एच हो गया एच स्क्वायर, एप्सिलॉन का हम कुछ नहीं कर सकते, छोड़ दो। एम भी डिवाइड में जाएगा है ना, इलेक्ट्रॉन की बात कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान फिक्स होता है, पाई एज इट इज रहेगा, ई स्क्वायर एज इट इज रहेगा, और कुछ आ रहा है एप्सिलॉन नॉट एच स्क्वायर, बाकी सब ठीक है। ये पूरा का पूरा अगेन बच्चों एक कांस्टेंट होता है, नहीं सब वैल्यू को नीचे ले गया मैं, ये गुणा में ये भाग में, तो हमारे पास बच्चों इस सबको सॉल्व करने पर मान आता है जीरो पॉइंट पाँच तीन, और ये वैल्यू आती है एंगस्ट्रॉम में, ध्यान रखिएगा दस की घात माइनस का दस।
फॉर्मूला याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। एक जगह वेग भी पूछा गया है, जैसे देख लो ये यूपी में पूछा हुआ प्रश्न है। हाइड्रोजन परमाणु के लिए बोहर की परिकल्पना लिखिए, लिख दी हमने। बोहर की परिकल्पना का उपयोग करते इलेक्ट्रॉन की एनवी कक्षा में घूमने वाले इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा, सॉरी आवृत्ति का सूत्र भी उत्पन्न कीजिए। आवृत्ति अभी हम डिराइव कर रहे हैं, अभी के लिए तो हमने अभी के लिए तो हमने त्रिज्या और वेग निकाल दिया। अब हम बात करते हैं बच्चों पहले तो समय अंतराल की, फिर आवृत्ति पे आएंगे। बच्चों समय कैसे निकालोगे? समय बराबर होता है दूरी बटा चाल, है ना। समय बराबर क्या होता है? दूरी बटा चाल। अगर इलेक्ट्रॉन वृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगा रहा है एनवी कक्षा में, तो उसकी दूरी कितनी हुई? टू पाई are, और उसका वेग कितना हुआ? V N. R N है, वी एन है, टेको आंसर आ जाएगा, है ना। आर एन की वैल्यू ये इतनी खतरनाक सी वैल्यू देखो आप, दो pi as it is, R N की वैल्यू क्या देखो, H square epsilon naught upon M pi E square. आपको तो वैल्यू याद रखनी है सीधी सीधी सी। बी एन पीछे निकाला हुआ है, E square upon two epsilon naught, बाप रे बाप, two epsilon naught into H. इसके साथ नीचे रहा था जेड बाय एन, इसके साथ रहा था एन स्क्वायर बाय जेड, ठीक है। कट रहा है, कच्छू नहीं कट रहा है, बस ये एप्सिलॉन नॉट से एप्सिलॉन नॉट दिख, ये तो गुणा ही होंगे, बाप रे बाप। एनवी कक्षा का वेग देखो क्या आएगा, दो दूनी चार, पाई, पाई से तो पाई काटो, है ना, पाई से तो पाई काटे कुछ तो, पाई को तो भूल जाओ, तो दो दूनी चार epsilon naught square H square upon M E की पावर चार, एन से एन गुणा हुआ तो हो गया N cube upon N cube upon Z square. ये वैसे इसके ऊपर बेस ज़्यादा एनसीआर मतलब न्यूमेरिकल नहीं पूछे जाते, तो अगर आपको इसकी न्यूमेरिकल नहीं भी लेना तो चल जाएगा, और लर्न कर लोगे तो बहुत ही फायदे में रहोगे, ठीक है ना। वैल्यू होती है एक पॉइंट छः गुणा दस की घात माइनस का सोलह, ठीक है, एक पॉइंट छः गुणा दस की घात माइनस का सोलह, हाँ, N cube upon Z square. ये भी हमारे पास सेकंड्स में आएगा, ऑब्वियस सी बात है। और आवृत्ति समय अंतराल के व्युत्क्रम के बराबर होती है, इसमें तो कुछ है ही नहीं, तो जो टी का फॉर्मूला पूरा का पूरा उल्टा कर दो, बोले तो एम ई की पावर फोर चार epsilon naught square H square into Z square upon N cube. इसका व्युत्क्रम कर दो बच्चों, एक पॉइंट छह का उल्टा करोगे तो क्या आएगा, zero point six two five, तो सोलह अड़तालीस, सोलह चौक चौसठ, क्या आएगा ऊपर, सोलह पचास चौसठ, सोलह उन्नीस, सोलह छियानवे, सोलह बत्तीस, सोलह पंच, सोलह बत्तीस, सोलह पंच अस्सी, ठीक है ये आ रहा है, गुणा दस की घात प्लस का सिक्सटीन, और बाकी n cube upon Z square तो आएगा ही। तो इसकी वैल्यू हमारे पास आ गई जो उसने प्रश्न ने पूछी है, nu is equals to six point two five गुणा दस की घात पंद्रह, है ना, एक पावर अपन ने आगे ले ली क्योंकि पॉइंट को अपन आगे शिफ्ट किया, और n cube upon Z square upon n cube आ रहा है, क्या लिख रहा हूँ मैं, नहीं Z square upon n cube है ना, Z square upon n cube लिख देते हैं इसको, Z square upon n cube, ये फॉर्मूला आ गया और ये वैल्यू हर्ट्ज में आएगी। सारी फॉर्मूलों में से जो फॉर्मूले ज़्यादा काम के हैं, वैसे तो मैंने चारों ड्राइव करवाए हैं आपको, त्रिज्या, वेग और आपका आवृत्ति और समय अंतराल, लेकिन ज़्यादा काम का इसमें से वेग और आपका त्रिज्या है। याद रखिएगा, प्रश्न सीधा सीधा आपसे पूछा जाएगा। आपसे प्रश्न पूछा हाइड्रोजन के लिए दूसरी कक्षा की त्रिज्या क्या होगी, तो आपको बस एन की जगह यहाँ पे दो रखना है। हाइड्रोजन के लिए तीसरी कक्षा का वेग क्या होगा, आपको एन की जगह तीन रखना है। जेड की वैल्यू तो एक होगी क्योंकि हाइड्रोजन है। हीलियम बोले तो जेड की वैल्यू दो रख देना, कहानी खत्म। ठीक है, तो आई होप सारे फॉर्मूले आपको क्लियर हो गए होंगे। हमें निकालनी है इसकी एनर्जी, ऊर्जा। चलिए तो हम निकालते हैं इसकी ऊर्जा, फिर दो मिनट का ब्रेक लेंगे, दो तीन मिनट का ब्रेक लेंगे, फिर अपन आगे चलेंगे। चलिए, तो एनवी कक्षा में घूमते हुए इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा, वही सेम कहानी है, इसके पास स्थित ऊर्जा गतिज ऊर्जा दोनों ही होंगे। घूमते हुए इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा, तो इसके पास जैसा मैंने आपको बोला गतिज ऊर्जा भी स्थित ऊर्जा भी है, तो सबसे पहले अपन गतिज ऊर्जा की गणना कर लेते हैं। तो इसको हम लिख देते हैं वही जैसे पहले लिखा था ई के, एनवी कक्षा की बात है इसलिए half M V N square. तो हाफ एन को तो छोड़ दो, हाफ एम में तो कुछ भी नहीं रखा, बात आ रही है वी एन की। वी एन कहाँ है, ये रहा, पीछे बड़ा लंबा चौड़ा फॉर्मूला आया था, E square upon two epsilon naught H upon, यही सबसे छोटा फॉर्मूला है, E square upon two epsilon naught H का whole square into V N square, sorry into, अच्छा और भी तो था ना, Z by N, Z by N का होल स्क्वायर। तो देखो क्या आ रहा है, half as it is, M as it is, E की पावर फोर, चार as it is, epsilon naught square H square Z square by N square, ये आ रही है वैल्यू आपके पास। ठीक है, अब इसमें देखिए चार दूनी आठ हो गया, अब चाहो तो आठ करके लिख लो, नहीं तो छोड़ दो, कोई इशू नहीं है, रह सकते हो उतना भी, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो लिख दो।
एम ई की power four eight epsilon naught square H square Z square upon N square. ठीक, ये हमारे पास ई के का मान हो गया, ठीक है ना, ये ई के यानी गतिज ऊर्जा का मान हो गया। अब निकालनी है स्थितिज ऊर्जा। स्थितिज ऊर्जा का सूत्र, काम करो इसको हटाओ यार, बार बार बीच बीच में आ रहा है। अब आते हैं स्थितिज ऊर्जा पे। एनवी कक्षा की बात कर रहे हैं। स्थितिज ऊर्जा का फॉर्मूला मैंने आपको भी बताया था क्या होता है, U is equals to K Z E E, बस त्रिज्या की जगह मैं आर एन लिख दूंगा, तो आर एन का मान मुझे यहाँ पे रखना पड़ेगा। आर एन का मान देखो क्या होता है, कहाँ है R N, R N, R N ये रहा, बहुत बड़ा लंबा चौड़ा है अभी, तो पहले इसको उसको लिख देता हूँ मैं, one upon four pi epsilon naught Z E square upon R N कितना है देखो, H square epsilon naught upon M H M pi E square. इतना बड़ा फॉर्मूला होता है क्या यार, इतना बड़ा याद कैसे रहेगा मेरे को। एच स्क्वायर अपॉन एप्सिलॉन, आधा आधा लिखता हूँ, H square upon epsilon naught, नीचे आ रहा हमारे पास एम तो याद है मेरे को, pi E square, pi E square, बाकी यहाँ पर तो एन स्क्वायर बाय जेड है ही। नीचे वाला पार्ट बच्चों ऊपर गुणा हो जाएगा, देखो पाई का तो पाई उड़ गया, तो मतलब ही नहीं है इससे तो। तो देखो one upon four epsilon square H square, ये ऊपर गया देखो एम ई की पावर चार, फिर आ रहा है जेड इंटू जेड हो गया जेड स्क्वायर और ये अपॉन एन स्क्वायर। आप एक चीज बस नोटिस करना, जब भी आप स्थिति ऊर्जा और गति ऊर्जा का सूत्र लिखो उनका सारा पार्ट सेम आएगा, बस यहाँ पे चार, अच्छा यहाँ पे माइनस का साइन तो आता ही है, इलेक्ट्रॉन की बात चल रही है, तो यहाँ पे बस चार तो यहाँ पे आठ होगा, वही सेम कहानी जो पहले पढ़ी थी, बाकी सब सेम होना चाहिए। देखो एम ई की पावर फोर यहाँ पर भी है, एप्सिलॉन नॉट एस स्क्वायर यहाँ पर भी है, Z square upon N square वहां पे भी था, यहाँ पर भी है। इस चीज का बस ध्यान रखना। तो आप जब कुल ऊर्जा निकालोगे इसकी, तो बच्चों इसकी कुल ऊर्जा हमारे पास आएगी ई बराबर ई के प्लस यू। ई के का मान हमारे पास कितना है, एम ई की पावर चार, सेम ही तो फॉर्मूला लिखना है, आठ epsilon naught H square Z square upon N square, और ये वैल्यू माइनस में है तो माइनस का one upon four M E की power four upon Epsilon naught square h square Z square upon n square. बच्चों आप, आपको सबको दिख रहा होगा इसमें सब पार्ट कॉमन है, बस इसमें आठ आ रहा है, यहाँ पे चार आ रहा है। चाहो तो उसको भी कॉमन ले लो, चार कॉमन आ जाएगा आपका बाहर, और तो क्या है, चार वाला टर्म कॉमन ले लो। तो एम ई की पावर चार एज इट इज, यहाँ से चार epsilon naught square h square common आ गया, साथ के साथ अंदर यहाँ पर बचा बच्चों एक बटा दो, क्योंकि अपने चार कॉमन लिया और यहाँ पर बाय डिफॉल्ट बचा एक। जैसा पहले था वैसे ही सब कुछ है, ध्यान से देखोगे तो कुछ भी अलग नहीं है। सॉल्व करने पर आपके पास बच्चों मान आ जाएगा वही जैसा पहले था, ई एम की पावर चार, यहाँ पे बचेगा माइनस का एक बटा दो, ये हो जाएगा आठ epsilon naught h square Z square by. जैसे पहले बोला था वही है कि ये जो कुल ऊर्जा है वो गतिज ऊर्जा के ऋणात्मक के बराबर है और स्थित ऊर्जा के आधे के बराबर है। तो जैसे हमने पहले बोला था वैसी कहानी यहाँ पर है। एनवी कक्षा की ऊर्जा निकाल रहे हैं अपन, जो ई एन है वो गतिज ऊर्जा के, जैसा मैंने बोला, नेगेटिव के बराबर और स्थित ऊर्जा के आधे के बराबर। फॉर्मूला याद रखना, चाहे वहां से निकालो। यहाँ पे हमने बोला था कि इलेक्ट्रॉन पहली मतलब कक्षा में गति कर रहा है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन जो हमारा वो एनवी कक्षा में गति कर रहा है, कोई फर्क नहीं पड़ता। इतना बड़ा फॉर्मूला तो याद नहीं रख सकते हो तुम, तो इसका शॉर्ट फॉर्मूला मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर हमारे पास एनवी कक्षा की ऊर्जा हमारे पास आ जाएगी माइनस का तेरह पॉइंट छः n square Z square by n square का तो हम कुछ नहीं करेंगे, जो है उसको छोड़ देंगे। बस ध्यान रखिए ये वैल्यू जो है वो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में होती है। तो हमारे इलेक्ट्रॉन वोल्ट के अंदर एनवी कक्षा की ऊर्जा आ गई। बस हाइड्रोजन के लिए अपन एक बार ऊर्जा स्तर का आरेख बना लेते हैं, इन पहली दूसरी तीसरी चौथी कक्षा के लिए ऊर्जा निकाल लेते हैं, फिर अपन जैसा मैंने आपको बोला थोड़ा ब्रेक लेंगे। तो जैसे मैं अगर हाइड्रोजन की बात करूं, हाइड्रोजन के लिए तो हाइड्रोजन के लिए तो Z तो एक ही होता है, उसमें तो कुछ है ही नहीं। तो पहली कक्षा की अगर मैं ऊर्जा निकालूं, ठीक है ना, ये पहली जो कक्षा होती है बच्चों, इस कक्षा को हम बोलते हैं इसकी मूल अवस्था, इंग्लिश में इसको बोलते हैं ग्राउंड स्टेट, ग्राउंड स्टेट है ना, मूल अवस्था इसकी। इलेक्ट्रॉन हमेशा इसी में रहने की कोशिश करेगा। तो हम n बराबर एक लेंगे। जैसे बच्चों n बराबर एक लेंगे, देखो बच्चों E one का मान हमारे पास आ जाएगा माइनस का तेरह दशमलव छह, z की वैल्यू तो वन है ही, छोड़ दो उसको, एन स्क्वायर का मान एक ही हो गया, तो इसका मान यही रहेगा, अब वैल्यू में कोई चेंज नहीं है। अब अगर मैं n बराबर दो रखूंगा तो बच्चों इसको हम बोलेंगे प्रथम उत्तेजित अवस्था। अब इसके अलावा मूल अवस्था के बाद जितनी भी अवस्था सब उत्तेजित अवस्था होती है, तो उसको हम बोलते हैं फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट, इंग्लिश हिंदी में इसको बोलते हैं प्रथम उत्तेजित अवस्था, प्रथम उत्तेजित अवस्था इसको बोलते हैं फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट। कब? जब, जब आपके n का मान दो, जब n का मान दो होगा तो E2 का मान बच्चों हमारे पास हो जाएगा माइनस का तेरह पॉइंट छह, z की वैल्यू को तो भूल जाओ, उसका तो मान एक ही है, तो नीचे आएगा दो का स्क्वायर यानी चार, तो चार तिया बारह, चार चौक सोलह, मतलब तीन पॉइंट चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट आएगी नेगेटिव वैल्यू। ठीक, ऐसे चार पांच निकाल लेते बस। फिर नेक्स्ट हमारे पास आ जाएगा बच्चों द्वितीय उत्तेजित अवस्था। द्वितीय उत्तेजित अवस्था, इसको अपन बोलते हैं second excited state. Second excited state, जो हमारे एन का मान कितना हो, तीन। कोई ई थ्री निकालूंगा इस बार, तो माइनस का तेरह पॉइंट छह को मैं नौ से भाग दूंगा क्योंकि तीन का स्क्वायर करना है, तो नौ एकम नौ, बचा आपके पास चार, चार का हो गया छियालीस, नौ पंचे पैंतालीस होता है, बचा एक, नौ एकम नौ, तो लगभग एक पॉइंट पाँच एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट की ऊर्जा हमारे पास आ गई है। ठीक, फिर आती है हमारे पास तृतीय उत्तेजित अवस्था। तृतीय उत्तेजित अवस्था, इसको अपन बोलते हैं third excited state. Third excited state. Chapter को पढ़ाने में बड़ा मजा आ रहा है मेरे को, मैं सोचा तो नहीं था, मेरे को लगा बोरिंग लगेगा मेरे को। ये हमारे पास है ई फोर, इसमें हमारे पास आएगा माइनस का तेरह पॉइंट छः और नीचे आ जाएगा सोलह, सोलह से भाग दे दो, सोलह से तेरह तो भाग जाएगा ना, तो जीरो तो आएगा ही। सोलह कम सोलह, सोलह बत्तीस, सोलह तैंतालीस, सोलह चौंसठ, सोलह पंचे अस्सी, सोलह छह छियानवे, सोलह सत्तर एक सौ बारह, सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस। बच्चों पीछे हमारे पास छोड़ेगा ये आठ, एट्टी, सोलह पंचे अस्सी, तो zero point eight five electron volt की ऊर्जा है। बस ठीक है, इतनी बहुत है हमारे पास, ज्यादा नहीं बनानी अपने को। बस एक लास्ट स्टेट निकालनी, अगर n की वैल्यू अनंत कर दूं तो क्या होगा, उसको अपन बोलते हैं बच्चों आयनन ऊर्जा। उसको हम बोलते हैं आयनन ऊर्जा। नहीं, आयनन ऊर्जा तो इनका डिफरेंस बोलते हैं ना, इसको छोड़ दो। एन बराबर अनंत के लिए वहां पर हमारा इलेक्ट्रॉन जो होगा ना वो हमारा मुक्त हो जाएगा, मतलब वो हो जाएगा हमारे एक तरीके से हम बोल सकते हैं आयनित अवस्था में हो जाएगा। ठीक है, तो वो आयनित अवस्था है उसकी, मतलब वो नाभिक को छोड़ के जा चुका है, मतलब वो नाभिक के प्रभाव में नहीं है। इंग्लिश में इसको बोलते हैं ion, ionization state, ionization state.
आयनित अवस्था। यहाँ पर हमारा इलेक्ट्रॉन जो है वो नाभिक के प्रभाव को छोड़ के जा चुका है। तो यहाँ पर एन का मान जैसे मैं अनंत रखूंगा तो बच्चों आपको पता है जीरो का उल्टा अनंत होता है तो अनंत का उल्टा जीरो होगा, तो इस केस में अनंत की ऊर्जा हमारे पास आ जाएगी शून्य। तो इसके पास इस केस में इलेक्ट्रॉन के पास कोई भी ऊर्जा नहीं रहेगी क्योंकि इलेक्ट्रॉन अपने नाभिक के प्रभाव को छोड़ के जा चुका है। वही सेम केस है कि हम अगर हम वस्तु को कितने वेग से फेंकें कि वो पृथ्वी के गुरुत्वीय क्षेत्र में ना आए, माइनस का सॉरी ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकेंड। तो अगर मैं अलग अलग ऊर्जा स्तर बनाऊं तो देखो पहला ऊर्जा स्तर पर मैं तो सीधी सीधी लाइन ड्रॉ करूंगा, लाइन्स चाहिए मेरे को। तो ये पहला ऊर्जा स्तर हो गया, एन बराबर सॉरी मूल अवस्था हो गई, ये पहली उत्तेजित अवस्था, दूसरी उत्तेजित अवस्था, तीसरी उत्तेजित अवस्था, चौथी उत्तेजित अवस्था। एक चीज बस आपको इसमें जो करनी है वो यही है कि जैसे जैसे आप उत्तेजित अवस्था बनाते जाओगे होगा क्या, इनके बीच की जो दूरी है उसको आपको कम करते जाना है, ठीक है ना। तो आप एक, क्यों, क्योंकि आप नोटिस करो पीछे पहले ऊर्जा का अंतर देखो ज्यादा है, करीब दस पॉइंट दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट की ऊर्जा का अंतर है, फिर देखो कम हो जाता है, फिर देखो और कम हो जाता है। तो बेसिकली जैसे जैसे ऊपर जाते जाओगे वैसे वैसे ऊर्जा का अंतराल कम होता जाएगा। इसके लिए भी फॉर्मूला भी अपन डिराइव करेंगे, बट अभी के लिए मैं आपको सिंपल सी बात बता रहा हूँ। ये एन बराबर एक है, ये एन बराबर दो है, ये एन बराबर तीन है, एन बराबर चार है, एन बराबर पाँच है और एन बराबर अनंत है। मैंने शायद चार तक ही निकाला है ना, चलो पाँच की ऐसे कैलकुलेट कर लूंगा। तो इसकी ऊर्जा थी हमारे पास माइनस का तेरह पॉइंट छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट, इसकी ऊर्जा थी तीन पॉइंट चार, इसकी ऊर्जा थी माइनस का एक पॉइंट पाँच एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट, सही लिखा है ना, हाँ, और इसकी जीरो पॉइंट आठ पाँच इलेक्ट्रॉन वोल्ट। लास्ट वाले के लिए अपने को पच्चीस से भाग देना पड़ेगा, नीचे पच्चीस आएगा तो पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस है ना, तो जीरो पॉइंट पाँच आ गया। पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, एक सौ छत्तीस में एक सौ पच्चीस माइनस करोगे ग्यारह गया एक सौ दस आ जाएगा, पच्चीस चौक सौ, पच्चीस चौक सौ, तो लगभग अलग इतना, और इसकी ऊर्जा हमारे पास जीरो इलेक्ट्रॉन वोल्ट आ गई। ठीक है, तो एक चीज आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि यहाँ पर आप नोटिस कीजिए कि जैसे जैसे ऊपर जा रहे हैं वैसे वैसे ऊर्जा का जो अंतराल है वो धीरे धीरे कम होता जाता है। अब मान लो अगर मैंने आपको बोला कि इलेक्ट्रॉन को पहली ऊर्जा स्तर से दूसरी ऊर्जा स्तर में जाना है, मान लीजिए, तो उसको अपने को कितनी ऊर्जा देनी पड़ेगी अगर मैं ले जाना चाहता हूं तो जो भी ऊर्जा का अंतर होगा बच्चों ये इन दोनों के बीच की ऊर्जा का अंतर है। मतलब जैसे मैंने आपको पीछे से कहा था E two minus E one, वही करना है। तो तीन पॉइंट चार में से अगर माइनस का तेरह पॉइंट छह माइनस करोगे तो नीचे वाली संख्या माइनस माइनस प्लस हो जाएगी, यानी आपको उसको दस पॉइंट दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट की ऊर्जा देनी पड़ेगी और ये धनात्मक ऊर्जा होगी। ऐसे मान लीजिए पहले किसी भी इलेक्ट्रॉन को जो है यहाँ से यहाँ पे जाना है, तीसरे ऊर्जा स्तर में जाना है, वापस मैं दिल्ली निकालूंगा, तेरह पॉइंट छह में से मैं एक पॉइंट पाँच एक माइनस करूंगा तो कितना आएगा, ग्यारह, ग्यारह पॉइंट साठ में से जीरो पॉइंट जीरो नौ। ऐसी इलेक्ट्रॉन को अगर मुझे अनंत पर भेजना हो तो बच्चों ये ऊर्जा हमारे पास आ जाएगी जीरो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस तेरह पॉइंट छह इलेक्ट्रॉन। इस ऊर्जा को हम बोलते हैं आयनन ऊर्जा, आयनाइजेशन, आयनाइजेशन एनर्जी, इंग्लिश में इसको बोलते हैं आयनाइजेशन एनर्जी, हिंदी में इसको बोलते हैं आयनन ऊर्जा। वह न्यूनतम ऊर्जा जो इलेक्ट्रॉन को उसके नाभिक के प्रभाव से मुक्त करती है, ठीक है ना। ऊर्जा की वह न्यूनतम मात्रा, ऊर्जा की वह न्यूनतम मात्रा, न्यूनतम मात्रा ताकि इलेक्ट्रॉन नाभिक के प्रभाव से मुक्त हो सके, नाभिक के प्रभाव से मुक्त हो सके, प्रभाव से मुक्त हो सके। ठीक है बच्चों, चलिए तो अब मैं अगर आपके टॉपिक के ऊपर आऊं तो मैंने आपको बोर के मॉडल की सारी कहानी करा दी है। अपने को उत्सर्जन और अवशोषण स्पेक्ट्रम पढ़ना है, फिर हाइड्रोजन का रेखीय स्पेक्ट्रम, बोर की कमियां, मतलब हार्डली ये चैप्टर आप एक घंटे का और मान लीजिए, फिर चैप्टर मेरी तरफ से ओवर है। ठीक है ना। कितने घंटे का मैंने आपको पढ़ा दिया है, अभी मैंने हुई है सात तिरपन, मतलब ज़्यादा लंबा नहीं खींचा है, सवा घंटे के आसपास हुआ होगा, है ना। चलो तो देखिए भाई क्या है बच्चों के कमेंट वमेंट तो मैं नहीं पढ़ रहा, देखो सीधी सी बात है, अभी नहीं है मेरे पास समय, तो मैं आपको समय दे रहा हूँ, आराम से आप भी जाइए जहाँ पे भी आपको जाना है, सुसु पॉटी के लिए जाना है, कहीं पानी वानी पीना हो, वाटर बॉटल ख़त्म हो गई हो। आ, सर फार्मूला क्लास क्या लिख रहे हो सर? फार्मूला क्लास फार्मूले से कहाँ अलग है, सेम ही तो है, कुछ अलग नहीं है फार्मूले, क्या बात कर रहे हो तुम, फालतू की बातें करवा लो तुम। चलो तो फटाफट से जो है अब मैं आपको दे रहा हूँ दो से तीन मिनट का ब्रेक, फिर उसके बाद क्लास स्टार्ट करेंगे आगे की। तो आपके पास है पूरे तीन मिनट का ब्रेक और आपका समय स्टार्ट होता है अब।
चलो भाई आ गए हम, बयालीस सेकंड ऊपर हो गए। गलत बात सर, टाइम का ध्यान नहीं रखते आप। हाँ भाई क्या पंचायती चलती रहती है तुम्हारी, तो मानना पड़ेगा यार, मतलब लाइक लेजेंड ही काम चल रहा है अपना तो। आह। जय श्री राम, जय श्री राम। हाँ जी टाइम ओवर हो गया, बयालीस सेकंड ऊपर हो गए थे मेरे। हाँ भाई करे क्लास स्टार्ट। क्या लिखा है, परिकल्पनाएं लिखो सर, हम बता दीजिए। अच्छा दो परिकल्पना है, कोई भी लिख देना जो तुम्हारा मन करे, जो दिल करे वो लिख लेना परिकल्पना यार। देखो ये मैं करा चुका हूँ क्या, हाँ ये हो गया ना। देखो हाइड्रोजन परमाणु के एनवी कक्षा की इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा इतनी है। अच्छा भाई लाइमन वाइमन अभी तक अपन ने स्टार्ट नहीं करा तो उसको अभी भूल जाओ, तो ये तो भूल जाए अभी। हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम में बामर श्रेणी की रेखाओं के अधिकतम तरंगदैर्ध्य अभी हमारा नहीं हुआ, ब्ला ब्ला ब्ला, तो सभी आगे चल रहा है। तो अपन स्टार्ट करते हैं हमारा अवशोषण और उत्सर्जन स्पेक्ट्रम। तो हमारा टॉपिक है उत्सर्जन व अवशोषण स्पेक्ट्रम, उत्सर्जन व अवशोषण स्पेक्ट्रम। ज्यादा डिटेल में नहीं बताऊंगा देखो, क्योंकि उस टाइम मैंने जब पढ़ाया था तो काफी डिटेल में बताया था, लेकिन यहाँ पर हमें को थोड़ा सा शॉर्ट ही पढ़ना है एग्जाम के लिए जितना इंपॉर्टेंट है ना, एग्जाम में जितना आ रहा है, एग्जाम में जिस तरीके के क्वेश्चंस बन रहे हैं, सारी चीज मैं आपको बताऊंगा, don't worry. लेकिन आलतू फालतू की बातें नहीं बताऊंगा जो मैंने टाइम, क्योंकि नॉर्मल क्लास में मैंने आपको सात आठ लेक्चर में कराया था, वो सात आठ घंटे के वीडियोस थे, उसको आप तीन घंटे में या दो घंटे में कवर करना, थोड़ा सा आप समझो इस बात को कि कंटेंट थोड़ा सा रिड्यूस तो होगा ही, ठीक है। तो अब मैं फटाफट से आपको हाइड्रोजन और अवशोषण स्पेक्ट्रम बता देता हूँ। हाइड्रोजन और अवशोषण स्पेक्ट्रम के अंदर यही है कि मान लीजिए हमारे पास कोई गैस है, ठीक है, ये कोई गैस है, आपने उसके ऊपर कोई प्रकाश डाला, ठीक है ना। ये कोई भी आप मान लीजिए, मतलब इसमें से लाइट निकल रही है, आपने इसमें से लाइट डाली, लाइट डालने से गैस जो है ना उसके कणों ने उस ऊर्जा को अवशोषित कर लिया। जब इस गैस के अणु ने इस ऊर्जा को अवशोषित किया और हमने इस प्रकाश को एक प्रिज्म से पास कराया, प्रिज्म का आइसन, आइसन प्रिज्म ये कुछ कुछ ऐसा है, ये प्रिज्म ऐसा प्रिज्म ही है ना। तो अब इस प्रिज्म से जब अपन इस लाइट को पास करा तो ऑब्वियसली सात अलग अलग कलर में इसको विभाजित करेगी। तो जब हम इस प्रकाश को एक व्हाइट कलर की पट्टी में देखते हैं, ध्यान रखना ये कलर जो पट्टी है व्हाइट कलर की है, श्वेत कलर की पट्टी है, श्वेत पट्टी है। तो इस श्वेत पट्टी के अंदर कलर्स तो होंगे अलग अलग कलर, है ना। विबग्योर तो पूरा नहीं बना रहा मैं, बैठे रहो, मैं इतना श्रद्धा नहीं है आपको। इस श्वेत पट्टी में बीच बीच में काली काली लाइनें दिखेगी, ये ये काली है, बाकी सब कलरफुल। जो तो था ना आपके, जैसे विबग्योर होता है ना आपका, वो तो मिलेगा आपको पूरा, बट बीच बीच में आपको ऐसी काली काली लाइनें मिलेगी जो दूर जाते जाते पास और थोड़ी थोड़ी पतली होती जाती है और इनकी तीव्रता भी घटती जाती है। इस तरीके की आपको काली काली पट्टियां मिलेगी। बाकी यहाँ पे तो अलग अलग कलर्स हैं ही, ठीक है ना। ये काले कलर की पट्टियां जो है ये क्या बता रही है वो अपने को समझना है। ये आपकी काली पट्टियां हैं, ये काली पट्टियां दूर जाने पर इनके बीच की दूरी बढ़ती है, पहली चीज, मतलब ये पास पास आती है, दू, दूर जाने पर दूरी बढ़ती है, पहला पॉइंट तो ये है। दूसरा, इनकी तीव्रता घटती जाती है, तीव्रता घटती जाती है, ठीक है ना। ये कुछ बातें हैं। अब ये काली पट्टियां आई कहां से? वास्तव में हुआ क्या, जब इस गैस के ऊपर अपन ने लाइट डाली तो इस गैस के कुछ पार्टिकल्स ने, यानी कुछ परमाणु के कुछ इलेक्ट्रॉन्स ने कुछ ऊर्जा को अवशोषित कर लिया। जब उन्होंने उस ऊर्जा को अवशोषित करा तो वो अपनी निम्न अवस्था से, यानी अपनी आप बोल सकते हो ग्राउंड स्टेट से उत्तेजित अवस्था में चले गए। तो जब अपनी उत्तेजित अवस्था में गए, मतलब ऑब्वियसली उन्होंने कुछ मतलब प्रकाश अवशोषित किया है, तो उनके अवशोषण की वजह से वो पर्टिकुलर कलर जो है आपको वो कलर स्ट्रिप में मिस दिख रहा है, क्योंकि वो तो वो पर्टिकुलर इलेक्ट्रॉन अवशोषित कर चुका है। किसने लाल, किसने हरा, किसने नीला, किसने पीला, कोई पर्टिकुलर तरंग दैर्ध्य के कलर को उसने अवशोषित कर लिया। ये डिपेंड करता है गैस की प्रकृति या नेचर के ऊपर कि गैस किस तरीके का प्रकाश अवशोषित करना चाहता है, ठीक है। इस तरीके के स्पेक्ट्रम को हम बोलते हैं बच्चों अवशोषण स्पेक्ट्रम।
अवशोषण स्पेक्ट्रम। जो हमें सूर्य से मिलने वाला प्रकाश है, जब उसके साथ हमने ऐसा करा तो भी हमें ऐसे काली काली पट्टियां मिलने लगी, जिसके बारे में अभी तक हमारे जे जे थॉम्सन और रदरफोर्ड भैया नहीं समझा पाए थे, लेकिन ये समझा देंगे। ऑल्दो इनकी एक्सप्लेनेशन पूरा नहीं है कि भाई जैसे मैंने आपको बोला दूर जाने पर दूरी क्यों बढ़ रही है, सॉरी दूरी घटती है, बढ़ क्यों रही है, दूरी तो बढ़ रही है घट रही है ना, और इनकी तीव्रता क्यों घट रही है इसके बारे में कोई एक्सप्लेनेशन नहीं दे पाए, तो इनकी ये भी तो कमी थी, आगे पढ़ेंगे। बट हाँ इन्होंने बता दिया था कि ऐसा क्यों होता है, कि हम पहले बात कर चुके हैं कि जब अपन इस गैस के ऊपर इस प्रकाश को डालते हैं तो इस गैस के अणु प्रकाश को अवशोषित करते हैं, अवशोषित करने के बाद अपनी निम्न ऊर्जा स्तर से उच्च ऊर्जा स्तर में जंप मारते हैं, मारने के बाद ऑब्वियसली बात है वो यहाँ पर वो पर्टिकुलर कलर तो मिस हो गया क्योंकि उसको तो अवशोषित कर लिया गया है, तो जो अवशोषित प्रकाश आपको नहीं दिखेगा उसी जगह काली पट्टी दिखेगी, इसको अपन बोलते हैं अवशोषण स्पेक्ट्रम, ठीक है ना। तो जब प्रकाश को प्रकाश को किसी गैस से गुजारा जाता है, किसी गैस से गुजारा जाता है, गुजारा जाता है तो गैस गैस के परमाणु के इलेक्ट्रॉन कुछ तरंग दैर्ध्य के प्रकाश को, कुछ तरंग दैर्ध्य के प्रकाश को, तरंग दैर्ध्य के प्रकाश को अवशोषित कर लेते हैं, अवशोषित कर लेते हैं, अवशोषित कर लेते हैं। इनसे प्राप्त इनसे प्राप्त स्पेक्ट्रम, इनसे प्राप्त स्पेक्ट्रम अवशोषण स्पेक्ट्रम कहलाता है, अवशोषण स्पेक्ट्रम कहलाता है, स्पेक्ट्रम कहलाता है। जहां जिस जिसमें जिसमें अवशोषित तरंग दैर्ध्य के स्थान पर हमें काले कलर की पट्टियां, मतलब जैसे मान लो किसी पर्टिकुलर इलेक्ट्रॉन ने तीन सौ पचपन इलेक्ट्रॉन सॉरी तीन सौ पचपन नैनोमीटर वाला तरंग दैर्ध्य अवशोषित कर लिया तो वहां पर एक काली पट्टी मिल जाएगी। किसी ने चार सौ दो वाला कर लिया तो चार सौ दो वाला तरंग दैर्ध्य वाला जो प्रकाश है उस पर काली पट्टी मिल जाएगी। जिसमें अवशोषित तरंग दैर्ध्य वाले प्रकाश, तरंग दैर्ध्य वाले प्रकाश पर काली पट्टी प्राप्त होती है, काली पट्टी प्राप्त होती है, है ना। इस चीज का ध्यान रखिएगा। अगर इसका उल्टा किया जाए, मतलब एक गैस के अणु जो है वो ऑलरेडी एक्साइटेड है, मतलब ये जो नमूना है ना गैस का, इसमें अणु ऑलरेडी एक्साइटेड है, मतलब ऑलरेडी ये जो हमने गैस है उसको गर्म करा हुआ है। अब जब गैस को आप गर्म करोगे तो ऑब्वियसली इलेक्ट्रॉन जो है ऊर्जा ऊर्जा अवशोषित करके ऊपर जा चुके हैं। मतलब ये नमूना जो है गैस का, अगर ये ऑलरेडी आपका अवशोषित हो, मतलब सॉरी गर्म हो, मान लीजिए बादल जैसा बना है लेकिन है गैस का नमूना, तो मान लीजिए गैस का जो नमूना है ये गर्म है, मतलब इसमें परमाणु जो ऑलरेडी एक्साइटेड है, मतलब वो अपनी उत्तेजित अवस्था में है। अब जब इससे निकलने वाले प्रकाश को ये सेम कहानी एक प्रिज्म से और फिर एक क्या बोलते हैं उससे गुजारते हैं अपन, है ना, प्रिज्म से गुजारा, प्रिज्म से गुजारने के बाद इस बार जो हमें बच्चों पट्टी लेनी है वो काले कलर की पट्टी लेनी है, काली पट्टी। तो इस बार आपको जहां जहां पहले काली काली पट्टियां दिखी थी ना, वहां वहां पे आपको कलर दिखेगा। जहां जहां पे पहले काली पट्टियां दिखी थी ना, वहां वहां पे आपको कलर दिखेगा, मतलब जो जो तरंग दैर्ध्य का प्रकाश इसने अवशोषित करा था वही वापस कर देगा। पहले जो जो कलर का तरंग दैर्घ्य का प्रकाश इसने अवशोषित करा था वो सारे वापस कर देगा, बाकी आपको पट्टी पे कुछ नहीं मिलेगा। तो बेसिकली जो इसने पहले अवशोषित किया अभी उत्सर्जित कर रहा है, ठीक है ना। तो जब गर्म गैस के नमूने को, गैस के नमूने को प्रिज्म से प्राप्त करके, प्रिज्म से गुजार के, सॉरी प्रिज्म से गुजार कर, प्रिज्म से गुजार कर काली पट्टी पर, काली पट्टी पर इसका स्पेक्ट्रम प्राप्त किया जाता है, स्पेक्ट्रम प्राप्त किया जाता है, प्राप्त किया जाता है, तो कुछ रंगीन पट्टियां पट्टियां प्राप्त होती हैं।
इससे उत्सर्जन स्पेक्ट्रम कहते हैं, क्योंकि इसमें इलेक्ट्रॉनों ने उस प्रकाश को उत्सर्जित करा, इसे उत्सर्जन स्पेक्ट्रम कहते हैं, स्पेक्ट्रम कहते हैं। इस स्थिति में, इस स्थिति में इलेक्ट्रॉन उत्तेजित अवस्था से, उत्तेजित अवस्था से निम्न अवस्था में संक्रमित होते हैं, निम्न अवस्था में संक्रमित होते हैं। हर गैस के लिए ये उत्सर्जन और अवशोषण स्पेक्ट्रम अलग होता है। इससे आप किसी भी नमूने में ये पता कर सकते हो कि कौन सी गैस है अगर आप इसका उत्सर्जन और अवशोषण स्पेक्ट्रम निकालते हो तो, ठीक है ना। आप लोगों को मैं डिजाइन भी बता दूं, चलो वैसे तो कभी मैं किसी वन शॉट में नहीं बताता क्योंकि लंबा किस्ता वन शॉट, बट ठीक है क्योंकि हमारा वन शॉट ठीक ठाक ही लेंथ का चल रहा है, तो मैं एक काम करता हूँ, मैं आपको पहले ही इसका थोड़ा सा मैं आपको अवशोषण और एब्जॉर्प्शन, इसको एब्जॉर्प्शन और इमिशन स्पेक्ट्रम बोलते रहे यार, क्या ही हो जाता है इसको, absorption and emission spectrum. Reality में कैसा दिखता है, कुछ इस तरीके का दिखता है। देखो ये हाइड्रोजन का है, ठीक है। तो जैसे ऊपर वाला तो एब्जॉर्प्शन अवशोषक है, सॉरी अवशोषण स्पेक्ट्रा है, जिसके अंदर आपको दिख रही होगी काले काले कलर की पट्टियां, मतलब ये कलर की लाइट उस पर्टिकुलर इलेक्ट्रॉन द्वारा अवशोषित कर ली गई। जब आपने इसका उत्सर्जन स्पेक्ट्रम निकाला तो ये जो इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड स्टेट में चले गए थे, उच्चत अवस्था, उत्तेजित अवस्था में चले गए थे, वापस नीचे निम्न अवस्था में आ गए, तो इसी इसी कलर का प्रकाश उन्होंने वापस दे दिया, जो लिया था वापस दे दिया। तो ये एब्जॉर्प्शन आपका अवशोषण स्पेक्ट्रम और आपका उत्सर्जन स्पेक्ट्रम। I hope मेरी बात आप सबको क्लियर हो गई होगी। आप एक चीज और ऑब्जर्व कीजिए, जैसे मैंने आपको बताया कि जैसे जैसे आप दूर जाते जाओगे वैसे वैसे इन लाइंस के बीच की जो डिस्टेंस है वो कम होती जाती है। साथ के साथ यहाँ पर तो नहीं दे रखा प्रॉपरली, लेकिन इनकी ब्राइटनेस जो होती है, जो उनकी तीव्रता है वो भी घटती जाती है। मतलब पहली जो आपको रेड कलर की मिसिंग फ्रीक्वेंसी वाली लाइट दिखी काफी ब्राइट होगी वो, फिर दूर जाते जाते इनकी तीव्रता जो धीरे धीरे कम होने लग जाती है। I hope मेरी बात सबको क्लियर हो गई होगी। तो इसके बारे में सबसे पहले बच्चों जो साइंटिस्ट जिन्होंने बताया था, बामर ने बताया था, इसीलिए उनके नाम पर बामर सीरीज का आविष्कार हुआ। लेकिन बामर सबसे पहले साइंटिस्ट थे जिसके नाम, जिनके नाम पर इस, मतलब जिन्होंने इसके बारे में डिस्कवर किया था कि सूर्य से आने वाले प्रकाश से ऐसा हमें स्पेक्ट्रम मिल रहा है, ठीक है ना। उन्होंने जो लाइनें मिल रही थी उनको लाइनों को नाम दिया था H alpha, H beta, H gamma और एच डेल्टा। चार लाइनें उनको बेसिकली मिली थी, और भी मिलती है लेकिन क्योंकि वो सिर्फ विजिबल लाइट में दिख रहे थे इसलिए उनको यही पार्ट मिला, ठीक है। तो ये चार पार्ट उन्होंने नाम दिए, लेकिन बाद में हमें समझ आया कि भाई प्रकाश के अंदर सिर्फ ये थोड़ी ना होता है, प्रकाश में तो और भी चीजें होती हैं, वही अपन निकालने वाले हैं। पर वो निकालने से पहले आ, आप लोगों को मैं बता दूं कि अगर कोई भी इलेक्ट्रॉन किसी भी ऊर्जा स्तर में जाएगा तो ऑब्वियस सी बात है ऊर्जा अवशोषित या उत्सर्जित करेगा। उसके बारे में पहले कहानी कर लेते हैं। तो तीसरा जो पोस्टुलेट पढ़ा था उसके हिसाब से चलते हैं। तो जब इलेक्ट्रॉन N2 ऊर्जा स्तर से ऊर्जा स्तर से N1 ऊर्जा स्तर में ऊर्जा स्तर में संक्रमित हो संक्रमित हो संक्रमित हो अगर हो रहा है तो ऑब्वियस सी बात है जो ऊर्जा है, ऊर्जा का अंतर वो E N two minus E N one के बराबर होगा। और मैंने आपको बताया था ये ऊर्जा का अंतराल एच न्यू के बराबर होता है। ई एन टू का मान आप लिख सकते हो माइनस का तेरह पॉइंट छः Z square upon N square, और इसको आप लिख सकते हो माइनस, अच्छा ये एन टू है तो एन टू माइनस का तेरह पॉइंट छः Z square upon N S N one square. बस एक ही चीज़ का ध्यान रखिएगा, ये वैल्यू इलेक्ट्रॉन वोल्ट में है, तो आपको इस इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जूल में कन्वर्ट करना है। तो अगर आप इस इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जूल में कन्वर्ट करना चाहते हो तो आपको पता है इसको एक पॉइंट छः गुणा दस की घात माइनस उन्नीस से गुणा करना पड़ेगा ताकि वैल्यू जूल में कन्वर्ट हो जाए, क्योंकि जो अपन ने फॉर्मूला पढ़ा था उसमें इलेक्ट्रॉन वोल्ट था, तो इसको पहले मैंने इस संख्या से गुणा कर दिया। तो आप नोटिस करो इन दोनों में से तेरह पॉइंट छः कॉमन आ रहा है, माइनस का साइन तो नहीं लो, यहाँ पर हमारे पास आ रहा है माइनस का, अच्छा जेड स्क्वायर भी कॉमन आ रहा है, तो जेड स्क्वायर मैंने बाहर बाहर करा और एक पॉइंट छः वाला टर्म यहाँ पे कर दिया, ठीक। तो यहाँ पर हमारे पास देखो क्या आ रहा है, वन अपॉन एन टू का स्क्वायर नेगेटिव में और यहाँ पर वन अपॉन एन वन का स्क्वायर प्लस में, माइनस माइनस प्लस। और बच्चों इसको आपको पता होगा न्यू को सी अपॉन लैम्डा लिख सकते हैं, इसमें सी एच कांस्टेंट है, सी कांस्टेंट है, लैम्डा चेंज होता रहेगा क्योंकि हमें तरंग दैर्ध्य से मतलब एक्चुअली, ठीक है। तो उसको थोड़ा सा रीअरेंज करोगे तो हमारे पास आ जाएगा एच सी अपॉन लैम्डा बराबर माइनस का, सॉरी एक पॉइंट छः गुणा दस की घात माइनस का उन्नीस गुणा तेरह पॉइंट छः, अंदर आ जाएगा one upon N one square minus one upon N two square और साथ में जेड स्क्वायर, है ना। बस आगे पीछे लिख दिया। अब अगर मेरे को सिर्फ लैम्डा निकालना है तो एच और सी डिवाइड में चले जाएंगे, तो वन अपॉन लैम्डा बराबर हमारे पास हो जाएगा एक पॉइंट छः गुणा दस की घात माइनस का उन्नीस गुणा तेरह पॉइंट छः। बच्चों एच का जो मान होता है छः पॉइंट छः तीन गुणा दस की घात माइनस का चौंतीस जूल सेकेंड और सी तीन गुणा दस की घात आठ। बच्चों सारा का सारा कांस्टेंट एक और नया कांस्टेंट देगा आपको, इस कांस्टेंट का नाम है बच्चों रिडबर्ग कांस्टेंट। इस पूरे कांस्टेंट की वैल्यू एक और कांस्टेंट के बराबर होती है और एक कांस्टेंट होता है आर, रिडबर्ग कांस्टेंट, रिडबर्ग नियतांक। इसका मान वैसे तो बराबर होता है one point zero nine सेवन गुणा दस की घात प्लस का सात, है ना, बट साथ में आता है इसका मीटर इनवर्स, बट आप इसको अप्रोक्सीमेटली लिख सकते हो कैलकुलेशन के हिसाब से एक पॉइंट एक गुणा दस की घात प्लस का सात, सबका साथ सबका विकास, ठीक है। तो वन अपॉन लेमडा बराबर हो गया हमारे पास formula basically R one upon N one square minus one upon N two square. अब इसकी जगह इसको न्यू बार भी लिख सकते हो, क्योंकि वन अपॉन लेमडा बच्चों न्यू बार यानी तरंग संख्या के बराबर, इसको आप तरंग संख्या भी बोल सकते हो। तो अगर मान लीजिए इलेक्ट्रॉन दूसरे से तीसरे ऊर्जा स्तर में या पांचवें से दूसरे ऊर्जा स्तर में आ रहा है, तो वो किस पर्टिकुलर तरंग दैर्ध्य का प्रकाश उत्सर्जित या अवशोषित करेगा, आप इस फॉर्मूले से निकाल सकते हो। मान लो मैंने बोला पांचवी से दूसरी में आ रहा है, तो एन टू का मान पांच रखोगे, इसका मान दो रखोगे, आपको पता चल जाएगा किस तरंग दैर्ध्य का प्रकाश वो अवशोषित या उत्सर्जित करने वाला है। तो ये फॉर्मूला हमें वही देता है। तो अब अपन हाइड्रोजन के रेखिक स्पेक्ट्रम के बारे में बात करेंगे, जिसमें लाइमन, बामर, पाशन, ब्रैकेट और फुट, ये पांच सीरीज आती है। इस पे बेस्ड ढेरों प्रश्न आप लोगों से पूछे गए हैं। ये देखिए, ये पूछा है इन्होंने स्पेशली सिर्फ बामर और लाइमन के बारे में पूछा है, बाकी अलग अलग में अलग अलग पूछा गया है। हाइड्रोजन की आयनन ऊर्जा पहले ही निकलवा चुका हूं, तो अलग से नहीं निकालना। अगर आप निकालने की फिर भी श्रद्धा में हो, कुछ नहीं करने का, निकाल चुका हूं वैसे तो मैं ना, कैसे करना है ये रही जीरो माइनस दस कर देना, आपकी आयनन ऊर्जा आ जाएगी, ठीक है। पर फिर भी अगर ये ठीक है हो गया ना, फालतू के बार बार उसको बताऊं मैं। और क्या पूछा इसने, लाइमन और बामर तो उसको कर ही रहे हैं, और प्रथम श्रेणी की इलेक्ट्रॉन वोल्ट की ऊर्जा भी अपन निकाल ही चुके थे, है ना, पीछे निकाल ली सब तो अपन ने। ये रहे ढेरों प्रश्न जो आपके पास आए हुए हैं अलग अलग बोर्ड्स के अंदर। पहला प्रश्न है हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम में बामर श्रेणी, बामर श्रेणी की रेखाओं में अधिकतम तरंग दैर्ध्य और न्यूनतम तरंग दैर्ध्य का अनुपात चाहता है। ये हाइड्रोजन परमाणु का ऊर्जा स्तर चाहता है, इसके अलग अलग श्रेणियों में संक्रमण को प्रदर्शित करना है, जो भी अपन करेंगे। लाइमन श्रेणी की सबसे छोटी और सबसे बड़ी तरंग दैर्ध्य की गणना करिए। तो बेसिकली सारे क्वेश्चन लाइमन और बामर श्रेणियों के आसपास घूम रहे हैं, पाशन और ब्रैकेट और फुंड तक तो कोई पहुंचा ही नहीं है, सारे प्रश्न लाइमन और बामर के आसपास ही घूम रहे हैं। हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की लाइमन, फिर ये लाइमन और बामर की प्रथम रे, रेखाओं की तरंग दैर्ध्य के लिए व्यंजक रिडबर्ग नियतांक के कौन उसमें ज्ञात करना है, मतलब इन्हीं की इन्हीं की फॉर्म में ज्ञात करना है। हम तो वैल्यूज भी निकालेंगे, इसको भी आपको बता रहा हूँ। वही लाइमन बामर की दीर्घतम तरंग दैर्ध्य का अनुपात निकालिए, हाइड्रोजन परमाणु का ऊर्जा स्तर आरेख बनाइए, बामर श्रेणी के संक्रमण दिखाइए, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम के बामर श्रेणी में अधिकतम और न्यूनतम तरंग दैर्ध्य। बेसिकली सारे question Lyman Balmer Paschen Lyman Balmer sorry Lyman Balmer पे ही है। तो मैं आपको बता देता हूँ प्रश्नों को कैसे हल करना है, ठीक है। तो सारे प्रश्न एक तरफ, तो हमारा सोल्यूशन देखते हैं। चलो देखो, हम बात करते हैं हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम के बारे में।
हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम। इसमें सबसे पहले अपन बात करेंगे लाइमन श्रेणी के बारे में। ऐसे चलता है लाइमन, बामर, पाशन, ब्रैकेट और फुंड। इंग्लिश में उसको पी फुंड, पी साइलेंट होता है, इसलिए उसको इंग्लिश स्पेलिंग में तो P F U N D आता है, बट बोलते हैं उसको फुंडी है। तो लाइमन श्रेणी हमारी तब उत्सर्ज उत्पन्न होगी जब हमारा इलेक्ट्रॉन या तो पहले ऊर्जा स्तर मतलब एन बराबर एक में हो और एक से किसी और दूसरे ऊर्जा स्तर में जाना चाहता है, या किसी दूसरे ऊर्जा स्तर में है और वो पहले ऊर्जा स्तर में जाना चाहता है। मतलब यहाँ पर बच्चों एन वन का मान फिक्स होगा, एन वन का मान इस केस में एक रहेगा, मतलब किसी भी ऊर्जा स्तर से वो पहले ऊर्जा स्तर में आना चाहता है, ग्राउंड स्टेट में पहुंचना चाहता है। बाकी फिर वो इलेक्ट्रॉन किसी भी ऊर्जा स्तर में रहे कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें, छठे, सातवें, आठवें किसी भी ऊर्जा स्तर में कोई फर्क नहीं पड़ता। तो मैं यहाँ पर इसकी अधिकतम और न्यूनतम तरंग दैर्ध्य का इसे ध्यान रखिएगा, सर फॉर्मूला निकालेंगे क्योंकि सारे प्रश्नों में भी वही पूछा गया है, ठीक है। तो अब ऑब्वियस ही बात है, अगर इलेक्ट्रॉन दूसरे ऊर्जा स्तर से पहले ऊर्जा स्तर में जाएगा तो तरंग मतलब जो ऊर्जा का मान है वो बहुत ज्यादा होगा। अगर ऊर्जा का मान बहुत ज्यादा है तो तरंग दैर्ध्य का मान सबसे कम होगा। तो सबसे पहले अपन निकालेंगे अपन न्यूनतम तरंग दैर्ध्य, न्यूनतम तरंग दैर्ध्य निकाल रहे अपन। तो न्यूनतम तरंग दैर्ध्य के लिए एन वन का मान तो जैसा मैंने आपको बोला फिक्स ही है, एन टू का मान अपन यहाँ पे ले लेंगे टू। फॉर्मूला जो था ऊपर को साइड में लिख देता हूँ मैं उसको, वन अपॉन लेमडा बराबर R one upon N one square minus one upon N two square. ठीक, तो देखिए वन अपॉन लेमडा बराबर हमारे पास हो जाएगा R as it is one upon one का स्क्वायर माइनस वन अपॉन टू का स्क्वायर। बच्चों आर एलसीएम आ जाएगा चार, चार यहाँ, तीन यहाँ, सॉरी एक यहाँ, तो आया हमारे पास तीन आर बटा चार। ठीक है, तो इस ये मिनिमम निकाल रहे हैं अपन, तो न्यूनतम आ जाएगा, तो लेमडा मिनिमम हमारे पास आ जाएगा फोर अपॉन थ्री आर. आप चाहो तो इसमें भी छोड़ सकते हो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। जैसे आप देखिए इसने हमें बोला ना रिडबर्ग नियतांक की टर्म में छोड़ दो, मंदों में मतलब इसकी फॉर्म में छोड़ दो, जैसे इसने स्पेसिफाई किया है। अब मान लो एग्जाम में अगर आप वैल्यू पुट नहीं करना चाहते तो इट्स फाइन, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। आप चाहो तो पुट करो, चाहो तो पुट मत करो, रट्टा मार के चले जाओगे तो बढ़िया है, आपको बस वैल्यूज का रट्टा मारना पड़ेगा। लाइमन बामर का एटलीस्ट मार लो, और किसी का मारो मत मारो, लाइमन और बामर का एटलीस्ट मार लो, ठीक है, उससे आपको बेनिफिट हो जाएगा और कुछ नहीं। इतने तो मैसेज आते हैं फालतू के, समझ ही नहीं आता मेरे को तो।
ठीक है, तो बस आप इसके अंदर वैल्यूज लर्न कर लो और कुछ मत करो, गलत बोल गए हम थोड़ा सा। यहाँ पर हमें जो तरंग दैर्ध्य मिलेगी वो अधिकतम तरंग दैर्ध्य होगी, न्यूनतम नहीं आएगी, यहाँ पे अधिकतम तरंग दैर्ध्य आएगी, क्योंकि ऊर्जा का अंतर काफी कम है ना, उल्टा बोल दिया था मैंने। तरंग दैर्ध्य यहाँ पर अधिकतम मिलेगी अगर एक एन टू बराबर दो से तीन में जाए तो यहाँ पर अपन मैक्स मिनिमम नहीं लिखेंगे, मैक्सिमम लिखेंगे। अधिकतम तरंग दैर्ध्य है, इसका मान होता है बच्चों 122 नैनोमीटर। ठीक है, अगर मुझे न्यूनतम तरंग दैर्ध्य निकालनी है, अगर हमें न्यूनतम तरंग दैर्ध्य निकालनी है तो उस केस में एन वन का मान तो एक ही रहेगा, एन टू का मान हमारे पास अनंत हो जाएगा। ऐसा करोगे तो लैम्डा का हमें न्यूनतम मान मिलेगा। उस केस में आप लिखोगे आर बराबर, मैं सिर्फ लाइमन और बामर का निकाल के बताऊंगा, बाकी सबका डायरेक्ट लिख दूंगा क्योंकि ये एग्जाम में पूछा गया है। तो इसके अंदर तो एक स्क्वायर ही रहेगा, यहाँ पर अनंत का स्क्वायर आ जाएगा। बच्चों अनंत का स्क्वायर करने पर जो हमें मिलेगा वो जीरो मिले, वन अपॉन अनंत का स्क्वायर करने पर जीरो मिलेगा। तो यहाँ पर हमारे पास वन अपॉन लैम्डा मिनिमम का मान सिर्फ आया आर, ठीक है ना, क्योंकि वन अपॉन वन का स्क्वायर तो वन ही होता है। तो ऐसे लैम्डा मिनिमम का मान हमें मिला वन अपॉन आर. बच्चों वन अपॉन आर को सॉल्व करने पर आ जाएगा नाइनटी वन नैनोमीटर, यानी जो लाइमन श्रेणी है उसकी तरंग दैर्ध्य 122 अधिकतम है और इक्यानवे यानी 91 न्यूनतम है। यानी इसकी तरंग दैर्ध्य का जो परास है, इसकी जो तरंग दैर्ध्य का परास है, तरंग दैर्ध्य का जो यहाँ पर बच्चों परास हमारे पास आया वो आया 91 नैनोमीटर से 122 नैनोमीटर। ये हमें प्रकाश के, प्रकाश के अलग-अलग भाग होते हैं ना, तो प्रकाश के जो यूवी भाग होता है उसमें मिलेगा। फर्स्ट वाला जो होता है ना लाइमन, वो यूवी में होता है, बामर जो होता है वो दृश्य प्रकाश में होता है जो हम देख पाते हैं, इसलिए बामर ने पहली बार देखा था क्योंकि उस टाइम हमें दृश्य प्रकाश के बारे में नॉलेज थी। तो लाइमन बामर जो होता है दृश्य प्रकाश में, और उसके बाद पाशन, ब्रैकेट और फुट, तीनों के तीनों जो होते हैं वो अवरक्त में चले जाते हैं, इंफ्रारेड में चले जाते हैं। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा लाइमन जो है वो, जो आपका उसमें आता है यूवी में। चलिए लाइमन के बाद अपन बात करते हैं बच्चों पाशन सीरीज के बारे में, सॉरी बामर सीरीज के बारे में। तो बामर श्रेणी के लिए बामर श्रेणी के लिए आपका N two, sorry, N one का मान दो हो जाएगा, मतलब इस बार कोई भी इलेक-, अ, मतलब कोई भी इलेक्ट्रॉन जो है किसी भी ऊर्जा स्तर से दूसरे ऊर्जा स्तर में आना चाहता है। पहले पहले ऊर्जा स्तर में आना चाहता था, अब दूसरे ऊर्जा स्तर में आना चाहता है। तो एन टू का मान तीन, चार, पाँच, छह कुछ भी हो सकता है, है ना। तो इस केस में अगर मुझे अधिकतम तरंग दैर्ध्य निकालनी है तो अधिकतम तरंग दैर्ध्य के लिए, अधिकतम तरंग दैर्ध्य के लिए, अधिकतम तरंग दैर्ध्य के लिए बच्चों एन वन का मान तो हम दो रखेंगे और एन टू का मान हम तीन रखेंगे, ठीक। तो इस हिसाब से हमारे पास वन अपॉन लेमडा मैक्सिमम का मान आ जाएगा आर वन अपॉन टू का स्क्वायर माइनस वन अपॉन थ्री का square. One upon lambda maximum जो है हमारे पास वो आ जाएगा R one upon four minus one upon nine. तो वन अपॉन लेमडा मैक्सिमम में मिला नौ चौक हो गया छत्तीस, ऊपर आ जाएगा नौ माइनस चार पाँच। तो इस हिसाब से हमारे पास अधिकतम तरंग दैर्ध्य हमें मिला छत्तीस बटा पाँच आर, ठीक है ना। जैसे उसने आर की मंदों में निकालने के लिए बोला था, मतलब आर की फॉर्म में निकालने के लिए बोला था, तो अगर एग्जाम में आता तो छोड़ सकते हो, लेकिन अगर वैल्यू याद कर लोगे तो जैसे मैंने बोला मजा आ जाएगा आपको, है ना, जिंदगी सुखनुमा हो जाएगी एग्जाम में। तो ये हमारे पास होता है छह सौ छप्पन नैनोमीटर। हो सकता है थोड़ा सा फ्लक्चुएशन हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। छह सौ छप्पन नैनोमीटर के आसपास ये अधिकतम तरंग दैर्ध्य आ गई, ठीक है। न्यूनतम के लिए आपको पता है एन टू का मान हमें दो रखना है, सॉरी एन वन का मान दो रखना है और एन टू का मान अपने को अनंत रखना है। ऐसा करोगे तो आपको मिलेगा तीन सौ पैंसठ, थ्री सिक्सटी फाइव। वो भी निकाल के बता देता हूँ क्योंकि ये तो पूछा गया है स्पेशली इसलिए। तो हम अब करते हैं न्यूनतम तरंग दैर्ध्य, न्यूनतम तरंग दैर्ध्य, न्यूनतम तरंग दैर्ध्य के लिए एन वन का मान दो, एन टू का मान अनंत, लैम्डा मिनिमम बराबर आर, अरे गर्दन में दर्द होने लग गया मेरे तो, वन अपॉन टू का स्क्वायर माइनस वन अपॉन अनंत का स्क्वायर। सॉल्व किया, वन अपॉन लैम्डा मिनिमम बराबर आ गया आर बाय चार, यहाँ से लैम्डा मिनिमम मिला चार बटा आर। तब बोला मैंने तीन सौ पैंसठ, थ्री सिक्सटी क्या बोला था, मैं भूल गया खुद ही, भुलक्कड़ हूँ बहुत, मेरे जितना भुलक्कड़ कोई ना होगा।
तीन सौ पैंसठ, थ्री सिक्सटी फाइव। मेरे को याद नहीं, मैं तो खुद ही देख के लिख रहा हूँ, टू बी ऑनेस्ट वैल्यूज याद नहीं है मेरे को यार। आप आर की टर्म्स में भी छोड़ सकते हो, कोई इशू नहीं है। तो ये तीन सौ पैंसठ से छः सौ छप्पन हो गया, नहीं हो गया तीन सौ पैंसठ से छः सौ छप्पन नैनोमीटर। और ये आपकी दृश्य प्रकाश की रेंज है, ये आपका तरंगदैर्ध्य परिसर हो गया, ये तरंगदैर्ध्य परिसर हो गया, और ये दृश्य प्रकाश के अंदर आता है। अब जो प्रश्न आप लोगों से पूछे गए वो लाइमन बामर पे पूछे गए, तो मैं आपको प्रश्न करा देता हूँ कि किस तरीके के प्रश्न में किस तरीके का आंसर छापना है। जैसे फर्स्ट वाले में हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम में बामर श्रेणी की रेखाओं की अधिकतम तरंगदैर्ध्य और न्यूनतम तरंगदैर्ध्य का अनुपात पूछा जैसे इसने मेरे को, तो जैसे मेरे अधिकतम तरंगदैर्ध्य जो है वो हमें मिली थी तीन आर बट सॉरी चार आर, चार बटा तीन आर, और इसकी न्यूनतम हमें मिली थी वन अपॉन आर. जैसे फर्स्ट वाले का आंसर एग्जाम में पूछा तो अपन लिखेंगे चार आर बटा तीन, उल्टा लिख दिया मैंने, चार बटा तीन आर, ये तो अधिकतम हो गई। न्यूनतम कितनी निकली थी एक बट्टा आर, बच्चों दोनों को भाग देने पर हमें मिलेगा चार बटा तीन, यानी इसका अनुपात हो गया चार अनुपात तीन। डायरेक्ट इस तरीके से डिवाइड करके आप बता दो कि कहानी खत्म है ना। अब जैसे इसमें बोला है लाइमन श्रेणी की सबसे अधिकतम और न्यूनतम हमने कैलकुलेट कर ही ली है, है ना। अब जैसे इसने रिडबर्ग की कांस्टेंट की टर्म में बोल दिया, ठीक है, और इसने बोला देखो बामर श्रेणी में अधिकतम और न्यूनतम तरंगदैर्ध्य की गणना ये अपन ने कर ली, ठीक है। तो बेसिकली आई होप सबको समझ आ गया होगा, अनुपात निकालने के लिए सब दोनों को भाग दे देना, आपका काम हो जाएगा। लाइमन बामर, नेक्स्ट अपन आते हैं बच्चों पाशन पे। मैं सबके लिए अब कैलकुलेशन नहीं बता रहा क्योंकि आप सबको इतनी बात समझ आ गई होगी कि बाकी मतलब जो बोर्ड्स में प्रश्न पूछे गए वो लाइमन बामर पे पूछे गए और किसी पे भी नहीं पूछे गए। तो इस बार एन वन का मान बच्चों तीन हो जाएगा, मतलब कोई भी इलेक्ट्रॉन टपकेगा तीसरे ऊर्जा स्तर में, इसके ऊपर के ऊर्जा स्तर में से। तो यहाँ पर ये चार पाँच छः से लेकर के अनंत तक में कुछ भी हो सकता है। आई होप मेरी बात आपको क्लियर हो गई होगी, ठीक है ना। इसके बाद आ जाते हैं अपन बच्चों, ये हो गया पाशन के अंदर। तो यहाँ पर मैं वही अधिकतम और न्यूनतम लिख देता हूँ। तो यहाँ पर बच्चों मैक्सिमम वैल्यू जो हमारे पास आएगी, मैक्सिमम वैल्यू के अंदर अपने को करना पड़ेगा चार का स्क्वायर माइनस तीन का स्क्वायर है ना। तो नीचे आ जाएगा हमारे पास, नीचे तो आर आएगा, आर के साथ कौन आएगा, चार का स्क्वायर आएगा सोलह, सोलह माइनस नौ करोगे तो आ जाएगा कितना, सात, नीचे तो आ जाएगा सात आर और ऊपर आ जाएगा सोलह नौ एक सौ चौवालीस, वन फोर्टी फोर, ठीक है ना। नेक्स्ट सेम तरीके से निकालना है, कुछ भी अलग नहीं करना। कॉन्सेप्ट वही है कि इस केस में एन वन का मान तीन रहेगा और एन टू का मान इसके अंदर चार रखना है, उससे हमें अधिकतम तरंग दैर्ध्य मिल जाएगी, ठीक है।
इसी तरीके से अगर न्यूनतम तरंग दैर्ध्य की बात करूं तो इस केस में एन वन का मान कितना रहेगा तीन और एन टू का मान इसमें कितना रहेगा अनंत। ऐसा करने पर हमें न्यूनतम तरंग दैर्ध्य मिलेगी और न्यूनतम तरंग दैर्ध्य हमें कितनी मिलेगी, हाँ, कितना आएगा नौ, तीन तीन नौ आ गया ना, नौ बट्टा आर. कोई अनुपात पूछे तो अनुपात निकाल लेना आपका आंसर, ठीक है ना। वैल्यू आपको लिखी हुई है आपके नोट्स में, उसमें से कॉपी कर सकते हो या इसी को लर्न कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। लाइमन, अच्छा ये किसमें आता है, ये आता है हमारे अवरक्त भाग में, है ना, प्रकाश के अवरक्त भाग जिसको अपन इंफ्रारेड बोलते हैं। लास्ट के तीनों इंफ्रारेड में आते हैं एक्चुअली। नेक्स्ट आ जाइए पाशन के बाद Lyman Paschen Balmer, sorry Lyman Paschen, Lyman Balmer Paschen Brackett. Next हमारे पास आएगा ब्रैकेट। ब्रैकेट श्रेणी के लिए N1 का मान इस बार हमारे पास हो जाएगा चार और N2 का मान हमारे पास पाँच छः सात आठ नौ दस कितना भी हो सकता है, इवन अनंत भी हो सकता है। तो अगर मैं N1 का मान चार रखता हूं, N2 का मान पांच रखता हूं, तो मुझे जो तरंग दैर्ध्य मिलेगी वो अधिकतम मिलेगी और इस अधिकतम तरंग दैर्ध्य का मान हमारे पास हो जाएगा सोलह, ऊपर हो जाएगा पच्चीस इंटू सोलह और नीचे आ जाएगा इनका डिफरेंस, इनका डिफरेंस आ रहा है ग्यारह आर, है ना। पच्चीस छः हो गया देखो एक सौ पचास, पच्चीस सॉरी सोलह पंजे अस्सी, आठ हासिल का, सोलह दूनी बत्तीस, बत्तीस और आठ हो गया चार सौ, चार सौ बट्टा ग्यारह आर, ठीक। ये अधिकतम तरंग दैर्ध्य है। एन वन का मान यहाँ पर चार होगा, एन टू का मान यहाँ पर अनंत होगा। लैम्डा मिनिमम की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी ट्वेंटी फाइव अपॉन आर, पच्चीस बटा आर, ठीक। ये अधिकतम और न्यूनतम तरंग दैर्ध्य आ गई हमारे पास। ये भी हमारे अवरक्त भाग में आती है। नहीं सोलह आएगा ना, पच्चीस कैसे लिख दिया मैंने, सोलह बटा आर, ये भी अवरक्त भाग में आएगी। फुंड जो पूछने के चांसेस आप सबको पता है बहुत कम है, ना के बराबर ही है, पर फिर भी you should know. फुंड की बात करते हैं, फुंड श्रेणी, इंग्लिश में इसकी स्पेलिंग में पी और फिर फुंड आता है। तो इसमें एन वन का मान तो पांच हो गया, एन टू का मान यहाँ पर छः सात आठ से लेकर के अनंत तक कुछ भी हो सकता है। तो एन वन का मान यहाँ पर पांच है, एन टू का मान यहाँ पर छः है। अगर मैं ऐसा लेता हूँ तो लेमडा की मैक्सिमम वैल्यू आ जाएगी, आ, नीचे तो आ जाएगा इन दोनों का अंतर, तो छत्तीस, ऊपर तो आ जाएगा छत्तीस इंटू पच्चीस और नीचे इनका अंतर कितना आ रहा है ग्यारह ही आ रहा है, तो ग्यारह आर ही आ जाएगा। तो पच्चीस छः हो गया एक सौ पचास, डेढ़ पंद्रह हासिल का, पच्चीस या पचहत्तर, पचहत्तर और पंद्रह हो गया हमारे पास नब्बे यानी नौ सौ।
ठीक है, और अगर मैं एन वन का मान जो है वो पाँच रख दूं और एन टू का मान अनंत रख दूं तो उसकी इसमें जो न्यूनतम तरंग दैर्ध्य मिलेगी, इस न्यूनतम तरंग दैर्ध्य का मान हो गया हमारे पास पच्चीस बटा, ये भी अवरक्त का भाग है। ठीक है, चलिए I hope सबको इतना क्लियर हो गया होगा। ठीक है बच्चों, तो I hope यहाँ तक सबको बात समझ आ गई होगी। तो ये पांच श्रेणियां हमारे पास होती है। अब इसका बनाएंगे अपन डायग्राम। चलिए तो देखिए इसका डायग्राम देखिए, तो सबसे पहले तो एन बराबर एक होगा। अरे यार डॉटेड नहीं चाहिए मेरे को, डॉटेड नहीं चाहिए, डॉटेड नहीं चाहिए, डॉटेड नहीं चाहिए, लो ले लेते हैं। सबसे पहले एन बराबर एक, एन बराबर दो, एन बराबर तीन, थोड़ा नीचे करना पड़ेगा क्योंकि दूरियां कम होती जाती है। एन बराबर तीन, फिर एन बराबर चार, एन बराबर पांच, एन बराबर छ और एन बराबर अनंत। एन बराबर एक, दो, तीन, चार, पांच, छ और ये अनंत। कोई भी इलेक्ट्रॉन अगर किसी भी ऊर्जा स्तर से पहले ऊर्जा स्तर में आता है, उसको हम क्या बोलते हैं कि वो क्या कर रहा है, लाइमन श्रेणी उत्पन्न कर रहा है। तो ये सब के सब काम करो, इसको कलर को चेंज करो यार, ग्रीन ले लेते हैं, ग्रीन अच्छा है, सफेद ले लो, अच्छा चलो। किसी भी ऊर्जा स्तर से अगर वो पहले ऊर्जा स्तर में आ रहा है, क्या उत्पन्न करेगा बच्चों, लाइमन श्रेणी, है ना। तो किसी भी ऊर्जा स्तर से देखो मैं पहले ऊर्जा स्तर में लेकर आ रहा हूं इसको, तो ये हम क्या उत्पन्न करेगा, लाइमन श्रेणी, लाइमन। ठीक, किसी भी ऊर्जा स्तर से अगर दूसरे ऊर्जा स्तर में आ रहा है तो पाशन, बामर, हाँ वो बार बार पाशन पाशन पता नहीं क्यों मुंह से निकल रहा है। दूसरे में आ रहा है तो बामर, तो ये हमारे पास बामर, बामर श्रेणी, लाइमन बामर, फिर आएगा पाशन। तो किसी भी ऊर्जा स्तर से अगर इसमें आ जाए तीसरे में, तो ये हमारे पास आ जाएगा पाशन।
किसी भी ऊर्जा स्तर से अगर चौथे ऊर्जा स्तर में आ जाए तो ब्रैकेट। श्रद्धा के अनुसार आपको एक्स्ट्रा बनाना तो बना सकते हो। ये ब्रैकेट हो गए। और लास्ट अगर पांचवें ऊर्जा स्तर में आ जाए तो फुंड। तो मैंने ज़्यादा नहीं बनाया, छह तक ही बनाया था इसलिए, ठीक है ना। वैसे तो बहुत सारी अनंत संभावना है, लेकिन मैंने कुछ कुछ ऊर्जा स्तर ये हमारे पास हो गया हाइड्रोजन के लिए, हाइड्रोजन के लिए रेखिक स्पेक्ट्रम आरेख। ऊर्जा डायग्राम पहले बनाया था, ये रेखिक स्पेक्ट्रम का डायग्राम है, ध्यान रखना इस चीज का। चलिए I hope यहाँ तक सबको समझ आ गया होगा। बस अब दो ही टॉपिक बचे हैं। एक तो क्या गड़बड़ कर दी थी बोर भाई साहब ने, जिसकी वजह से उनका मॉडल अनसक्सेसफुल रहा, और उसके बाद अपन डिस्कस करेंगे कि उनके सेकंड जो अभिग्रही तो उसको कैसे एक्सप्लेन करें। तो ये मुझे थोड़ा टेढ़ा लग रहा है, तो श्रद्धा के अनुसार मैं इसको थोड़ा सा सीधा करना चाहता हूँ। ठीक है, अभी ठीक लग रहा है ना, अभी भी टेढ़ा ही, ठीक है, चल जाएगा यार, भावनाओं पे जाओ। तो बोर के मॉडल की क्या क्या कमियां थी, बोर के मॉडल की कमियां पढ़नी है अपने को। बोर के मॉडल की कमियां, बोर के मॉडल की कमियां, ठीक है। तो देखिए बोर के मॉडल की क्या क्या कमियां थी। देखिए सबसे पहली कमी जो थी, बोर का मॉडल जो था वो सिर्फ उन्हीं एटम पे एप्लीकेबल था, उन्हीं परमाणुओं पे एप्लीकेबल था जिसमें सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन होते हैं। सबसे बड़ा ड्रॉबैक ये था, ये केवल एक इलेक्ट्रॉन वाले परमाणु। अब आप बोलोगे सर ये तो हाइड्रोजन ही होता है। नहीं, हाइड्रोजन भी होता है, लेकिन जैसे हाइड्रोजन का तो कोई टेंशन नहीं, हीलियम में से एक इलेक्ट्रॉन निकाल दो, एक इलेक्ट्रॉन बचेगा, लिथियम में से दो इलेक्ट्रॉन निकाल दो, इनके लिए मान्य था। जो उन्होंने अपना दूसरा अभिग्रहित दिया था कि जो कोणीय संवेग है एच अपॉन टू पाई का पूर्ण गुणज होना चाहिए, उसका कोई जस्टिफिकेशन नहीं दिया था। तो अपने द्वितीय अभिग्रहित, अपने द्वितीय अभिग्रहित के लिए, ग्रहित के लिए बोर ने जस्टिफिकेशन को हिंदी में क्या बोलेंगे? स्पष्टीकरण के लिए बोर ने कोई स्पष्टीकरण नहीं दिया, स्पष्टीकरण नहीं दिया। अब इलेक्ट्रॉन जो होता है ना, वास्तव में वृत्ताकार नहीं, दीर्घवृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगाता है, ये बोर ने नहीं बताया, वो तो वृत्ताकारों पे अटके हुए थे। इलेक्ट्रॉन वास्तव में दीर्घवृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगाता है, दीर्घवृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगाता है। इस तरीके से जो स्पेक्ट्रम हमें मिल रहा था, उस स्पेक्ट्रम के अंदर दूर जाने पर तीव्रता कम क्यों हो रही थी उसके बारे में उन्होंने नहीं बताया। तो स्पेक्ट्रम, रेखिक स्पेक्ट्रम लिख दो पहले, रेखिक स्पेक्ट्रम की तीव्रता के बारे में में बारे में बोर के बारे में बोर ने स्पष्टीकरण नहीं दिया, नहीं दिया। और लास्ट पॉइंट ये था कि भाई जब हमने वास्तव में इन लाइंस को, ये जो अपने को लाइन दिख रही है, इनको और पावरफुल माइक्रोस्कोप से देखा तो इन्होंने ऑब्जर्व किया कि यार ये तो और छोटी छोटी लाइनों में डिवाइड हो गई है। उनका भी स्पष्टीकरण नहीं दिया क्योंकि बहुत टाइम बाद इतना पावरफुल माइक्रोस्कोप ढूंढा गया था। एक्चुअली क्या होता है, जब इन आ, क्या बोलते हैं स्पेक्ट्रम लाइन को अपन चुंबकीय क्षेत्र और विद्युत क्षेत्र में लेके जाते हैं ना, तो और छोटी छोटी लाइनों में डिवाइड हो जाती है, जिसके बारे में उन्होंने कोई एक्सप्लेनेशन नहीं दिया था। ठीक है, तो लास्ट पॉइंट उसको फटाफट से लिख देते हैं अपन। तो चुंबकीय क्षेत्र में यस यह रेखाएं अन्य छोटी छोटी अन्य सूक्ष्म रेखाओं में विभाजित हो जाती हैं। इसको अपन बोलते हैं जीमन प्रभाव, इसको अपन बोलते हैं तो जीमन इफेक्ट, जीमन प्रभाव।
इसी प्रकार विद्युत क्षेत्र में अगेन यह रेखाएं छोटी छोटी सूक्ष्म रेखाओं में विभाजित हो जाती हैं। इसके बारे में भी इन्होंने कुछ नहीं बताया, इसको स्टॉर्क स्टॉर्क इफेक्ट बोलते हैं। अरे यार तो आ ही नहीं रहा, अरे यार ऐसे मत करो यार, इतनी मेहनत से काटा मैंने, छोड़ो मैं लिख देता हूँ। रेखाओं में विभाजित हो जाती है, इसको अपन बोलते हैं स्टार्क इफेक्ट। के बारे में बोर ने नहीं बताया कैसा होगा, ठीक है। चलिए अब हमारे सबसे लास्ट टॉपिक से चलते हैं, बोर के द्वितीयक अभिग्रहित की एक्सप्लेनेशन जो यूपी बोर्ड में आया हुआ है। बोर की मॉडल की सहायता सिद्ध कीजिए कि किसी परमाणु के भीतर किसी स्थायी कक्षा में परिधि उस कक्षा के संगत इलेक्ट्रॉन की डी ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य के पूर्ण गुणज होती है, वही जो हमने बोला था। तो अब हम द्वितीय अभिग्रहित का एक्सप्लेनेशन देखने वाले हैं। द्वितीय अभिग्रहित का सत्यापन डी ब्रॉगली का यूज करके। देखो डी ब्रॉगली ने ये बात बोली थी कि कोई भी वस्तु अगर गति करेगी तो उसके साथ एसोसिएटेड कोई ना कोई तरंग होगी और उस तरंग की तरंग दैर्ध्य एच अपॉन पी के बराबर होती है। तो अगर कोई भी इलेक्ट्रॉन भी वृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगा रहा है तो वास्तव में वृत्ताकार कक्षा में चक्कर नहीं लगा रहा है, वास्तव में इलेक्ट्रॉन तो तरंग के रूप में ऐसे गति कर रहा है, ऐसे गति कर रहा है, जहां पर इनके बीच का जो अंतर है बच्चों वो ऑब्वियसली लैम्डा के बराबर होना चाहिए। देखो lambda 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 lambda, अब ये लैम्डा कितना हो सकता है? दस लैम्डा, नौ लैम्डा, आठ लैम्डा, सात लैम्डा, साढ़े नौ, साढ़े सात लैम्डा तो नहीं हो सकता, साढ़े छह लैम्डा तो नहीं हो सकता, कुछ भी नहीं हो सकता। तो बेसिकली मैं ऐसा बोल सकता हूं कि जो परिधि होगी इसकी, एनवी कक्षा की जो परिधि होगी वो एटलीस्ट लैम्डा का तो पूर्ण गुणज होगी, है ना। साढ़े सात लैम्डा नहीं होगा, पांच लैम्डा होगा, छह लैम्डा होगा, आठ लैम्डा होगा, दस लैम्डा होगा, मतलब कोई नंबर होगा, है ना, कोई ना कोई आपका पूर्ण पूर्ण संख्या होगी, ठीक है। तो यहां पर जो लैम्डा है वो अगर मैं डी ब्रॉगली के हिसाब से रखूं तो डी ब्रॉगली के अनुसार, डी ब्रॉगली के अनुसार ये जो लैम्डा है बच्चे बराबर होता था एच बाय पी के, और पी आप सब जानते हो एन वी के बराबर होता है, क्योंकि एन वी कक्षा के बारे में बात कर रहा हूं इसलिए मैं वी एन लिखूंगा और कुछ। उसको रिप्लेस करने पर देखो आर एन बराबर मिला मुझे एन एच एम वी एन, कुछ गड़बड़ कर दी, अच्छा सॉरी, इसकी परिधि के बराबर होगा ना, टू पाई आर आएगा, एक्सट्रीमली सॉरी, आर एन के बराबर नहीं, टू पाई आर के, लैम्डा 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 मिलकर के इसकी परिधि बना देंगे। तो थोड़ा सा रीअरेंज कर लो, तो देखो यहाँ पे आ जाएगा M V N M V R N is equals to N H upon two pi. इसको अपन एल एन भी बोल सकते हैं। यही था इनका द्वितीय अभिग्रहित। I hope सब बच्चों को समझ आ गया होगा। इसी के साथ ही हमारा चैप्टर जो यहाँ पर ओवर होता है, एक्सपेक्टेशन से बहुत कम टाइम में मैंने ख़त्म करा दिया है, मुझे भी यकीन नहीं हो रहा कि मैं इतना जल्दी कैसे करा दिया यार। तो I hope सबको समझ आ गया होगा यार। वो दो घंटे से भी कम में, क्या बात है, इस तो रिकॉर्ड तोड़ दिया मैंने। नहीं, दो घंटे से तो ऊपर है, सवा दो घंटे में चैप्टर खत्म हो गया है। तो I hope सबको समझ आया होगा। बहुत सारे बच्चे गायब भी हो गए हैं, बहुत सारे बच्चे पता नहीं मुझे। ग्यारहवीं क्लास का बेटा इस बार Oneshot नहीं करा पाया, मेरे को आपको पता है तबीयत खराब थी मेरी। अब जो अभी वापस ट्यूसडे आ रहा है, आज हमारे पास शुक्रवार हो गया है, जो अब अगला शुक्रवार आएगा उसमें मैं आपको उस वाले चैप्टर का जो हमारा Oneshot बचा था वो कराऊंगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट करा देना बेटा, स्टार्टिंग में नहीं बताया गया, जो जो इंपॉर्टेंट है वो बता देता हूँ मैं आपको। इंपॉर्टेंट टॉपिक में देखो कलर चेंज कर लेता हूँ पहले तो। देखो बोर के मॉडल के अंदर इसके अभिग्रहित आप सबको समझ आ गया होगा, इंपॉर्टेंट है। इलेक्ट्रॉन का वेग, त्रिज्या, आवर्तकाल, ऊर्जा, इसको तो गलती से भी छोड़ के नहीं जाना है, मतलब ये बोर के मॉडल वाला पूरा पार्ट आपको चिपका के दिमाग में एकदम फिट करके जाना है। हाइड्रोजन रेखिक स्पेक्ट्रम जो है इसमें स्पेशली लाइमन और बामर आपको पढ़ के जाना है, क्योंकि लाइमन बामर में बहुत बार प्रश्न पूछे गए, तो लाइमन और बामर आपको पढ़ना है अच्छे से, और कुछ आप पढ़ो ना पढ़ो चलेगा। और जो लास्ट वाला है सिर्फ एक बार यूपी बोर्ड ने पूछा, तो यूपी बोर्ड वाले एक बार बच्चे इसको जरूर देख लें, बाकी तो बोर्ड वाले नहीं देखेंगे तो चलेगा। ये सिर्फ यूपी बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। बाकी बोर्ड वाले बच्चे जो हैं बोर्ड के ये सारी की सारी चीजें, अभिग्रहित वेग, त्रिज्या, आवर्तकाल, आवृत्ति, ऊर्जा, ये सारी चीजें, इसका ऊर्जा का डायग्राम जो अपने बनाया था वो, और हाइड्रोजन का जो रेखिक स्पेक्ट्रम था उसमें लाइमन और बामर सीरीज को स्पेशली देखकर जाएं। बाकी इस एज सच इस चैप्टर में से कुछ भी एज सच इंपॉर्टेंट नहीं आता है, सिंपल सिंपल प्रश्न ही आते हैं। न्यूमेरिकल भी फॉर्मूला बेस्ड ही आएंगे, आपको फॉर्मूला पता है, त्रिज्या का सिर्फ उसमें एन डालना है, that's it, हो गया आपका काम खत्म, ठीक है। तो I hope आज की क्लास में आप सबको मजा आया होगा। मजा आया तो प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा आपको शेयर करना है, यही आपका काम है और कुछ नहीं करना आपको। वीडियो को शेयर करना है एग्जाम से पहले, क्योंकि दो घंटे का वीडियो है, आप डबल की स्पीड से भी देखकर जाओगे तो एक घंटे में चैप्टर निपट जाएगा। तो अगर आपके पास दो से तीन दिन की छुट्टियां हैं और आपको चैप्टर रिवाइज करना है तो डबल की स्पीड में आप देखें, चैप्टर रिवाइज हो जाएगा, ठीक है। कोशिश मैंने पूरी की है डिटेल में सारी चीज़ें पढ़ाने की, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, आज की क्लास के लिए इतना ही। Thank you for watching this video, और कल की क्लास में जरूर आना, कल हम कोशिश करेंगे चौदहवें चैप्टर को अंत करके सिलेबस समाप्त करने की, ठीक है। चलिए तो bye bye, good night, sweet dreams, take care, tata.